Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और हिस्ट्री की अपनी इस सीरीज में आज हम एक और नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे brahmo samaj को। आज हम समझने की कोशिश करेंगे जब भारत ने मॉडर्न टाइम्स में कदम रखा तो किस तरह भारत के समाज में जो कुरीतियां फैली हुई थी उनको सुधारने का काम जो है वो किस तरह शुरू किया गया राजा राम मोहन रॉय द्वारा। आज हम इन सब पक्षों को समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन आज के टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं बताना चाहूंगा स्टूडेंट्स को, अगर उन्होंने मेरे अभी तक प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं सो मेक श्योर कि वो मेरे नाम से प्लेलिस्ट ढूंढें study iq के यूट्यूब चैनल पर, उन्हें मेरे नाम से विशाल चौहान के नाम से हिस्ट्री का जो है वो मिल जाएगा, एक पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उनको देखिए, उन पिछले सेशंस को समझने की कोशिश कीजिए कि हमने किस तरह जो है वो conceptual as well as factual knowledge को इकट्ठा किया है और एक थॉरो कॉन्सेप्ट तैयार करते जा रहे हैं हम, और हमने किस तरह जो है वो हिस्ट्री के कॉन्सेप्ट को बिल्ड किया है अभी तक। और जैसे कि मैं हमेशा से कहता हूं कि these all are foundational foundational sessions, ये सब फाउंडेशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूं मैं आपकी, और फाउंडेशन में भी हम कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पे जोर दे रहे हैं, साथ ही साथ हम ज्यादा से ज्यादा जो जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको भी इकट्ठा करते जा रहे हैं। और जैसे कि मैंने आपको हमेशा कहा है कि ये सेशंस मेरे हर एग्जामिनेशन में आपको काम आने वाले हैं, भले ही वो यूपीएससी की मेंस की आंसर राइटिंग हो या भले ही कोई भी एक दिवसीय एग्जामिनेशन हो। सो you make sure कि आप पिछले सेशंस को जरूर देखें। उसके अलावा अगर आप सीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा study iq की लर्निंग एप्लीकेशन का। उस एप्लीकेशन पर एक थॉरो कोर्स अवेलेबल है, यूपीएससी सीएससी से लेकर एक, लेकर एक पूरा का पूरा स्मार्ट कोर्स है जिसमें तेरह सौ से प्लस वीडियोस अवेलेबल है। डेली की करंट अफेयर उस पर डलता है, डेली का जो है वो आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस, डाउट सॉल्विंग और पूरा का पूरा पैकेज अवेलेबल है। So make sure you check that out. Application का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो की, राइट। सो शुरू करते हैं आज हमारा सेशन। सो जैसा कि मैंने कहा, क्या पढ़ेंगे आज हम? आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि जब भारत ने मॉडर्न टाइम्स में कदम रखा या भारतीय सभ्यता जो जो भी सभ्यता थी उस समय, राइट, भारत की वो क्या सभ्यता थी, समझ समझने की कोशिश करेंगे आज हम, ठीक है। सिविलाइजेशन है ना, वो सिविलाइजेशन को हमें, सिविलाइजेशन में जो पैटर्न्स चल रहे हैं उसको समझना है हमें, राइट। सो ये एक ये दृष्टिकोण भी ध्यान में रखिएगा, मतलब हमेशा जो है वो आपके दिमाग में ये वाला परसेप्शन भी बना रहना चाहिए कि आप सिविलाइजेशंस को भी स्टडी कर रहे हैं और थ्रू the timeline आप जाते हुए देखेंगे कि भारत में जो भी सिविलाइजेशन थी, पूरे भारतीय, जब हम भारत बोलते हैं तो हम भारतीय उपमहाद्वीप की बात करते हैं। जब हम हिस्ट्री के हिस्ट्री में जब हम भारत बोलते हैं तो पूरा भारतीय उपमहाद्वीप हम काउंट कर रहे होते हैं। That means presently Pakistan के क्षेत्र, भारत, नेपाल, भूटान और म्यांमार से कुछ लगते हुए क्षेत्र, इन सबको भारत, भारतीय उपमहाद्वीप या इसकी ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज के अंदर का जो मेनलैंड है और जो पेनिनसुलर लैंड है, इन सबको कंबाइनली हमें कंसीडर करना होता है।
ठीक है, और इसकी जो सिविलाइजेशंस रही हैं throughout the different times, early medieval में, मेडिवल में, मॉडर्न में, उन सबको हमें स्टडी करते जाना है। तो इस ये हमेशा आपके दिमाग में तैयार होना चाहिए परसेप्शन कि अगर हम मेडिवल की बात कर रहे हैं या अगर कभी भी इतिहास में हम भारत का जिक्र करें तो मोस्टली चांसेस ये रहते हैं कि हम पूरे भारतीय उपमहाद्वीप की बात कर रहे होते हैं। ठीक है, सो जैसे कि आप सबसे पहले यहाँ पर देख पा रहे हैं, आज हमें शुरू करना है राजा राम मोहन रॉय और ब्रह्मो समाज के साथ। तो आइए सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि क्या है ब्रह्मो समाज और कौन थे राजा राम मोहन रॉय। तो सबसे ही पहला पॉइंट देखिएगा आप, Raja Ram Mohan Roy, often called the father of Indian Renaissance and the maker of modern India, was born on twenty-second May seventeen seventy-two in Radhanagar village of Hooghly of Bengal in a Brahmin family. सत्रह सौ बहत्तर में जन्म हुआ एक ब्राह्मण फैमिली में, हुगली बंगाल में, राजा राम मोहन रॉय का। और कहा जाता है उन्हें भारतीय पुनर्जागरण का जन्मदाता, right, father of Indian Renaissance. अब यहां पर इसी एक स्टेटमेंट से हम बैकग्राउंड प्रिपेयर करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि भारतीय पुनर्जागरण क्या है, राइट, what. और व्हाट को समझने के लिए हमें इस हमें व्हाट को समझने के लिए वाई का जवाब देना पड़ेगा कि भारत में पुनर्जागरण की आवश्यकता क्यों है, वाई। और फिर हम देखेंगे कि भारत में पुनर्जागरण कैसे आया, हाउ. तो लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, ये जो रेनेसांस आया है इंडिया में, या, या जो इंडियन रेनेसांस कहा गया उन्नीसवीं शताब्दी के शुरुआती दशकों को भारतीय रेनेसांस के पीरियड के रूप में, या पहले जो पचास साल है, पूर्वार्ध जो है वो उन्नीसवीं शताब्दी का, उसे भारतीय रेनेसांस का पीरियड कहा गया, भारत में पुनर्जागरण का पीरियड कहा गया। यह मुख्यतः कहा गया है जो ओरिएंटलिस्ट इतिहासकार हैं उनके द्वारा, जो अंग्रेजी इतिहासकार हैं उनके द्वारा कहा गया है कि पुनर्जागरण आया भारत में क्योंकि पुनर्जागरण का जो कॉन्सेप्ट है वो यूरोपियन है, ठीक है, लेकिन भारत में ये जो सोशल अवेकनिंग हुई, ये जो कल्चरल रिफॉर्म्स लाए गए, ये जो रिलीजियस रिफॉर्म्स लाए गए, इसको रेनेसांस कहा जाना पूरी तरह गलत भी नहीं है। क्योंकि रेनेसांस का मतलब ये है, ये हुआ यूरोप के हिसाब से, रेनेसांस का मतलब ये है कि जो पुरानी रूढ़िवादी बंदिशें हैं उसको तोड़कर एक नई अप्रोच जो है वो लाई गई, एक नई लिबरल साइंटिफिक अप्रोच लाई गई। उनके हिसाब से ये था पुनर्जागरण। और जब मैं आपको पुनर्जागरण करवाऊंगा ना यूरोप का, तो मैं आपको समझाऊंगा कि किस तरह कैथोलिक, जो रोमन कैथोलिक चर्च के जो कंट्रोल में था यूरोप, धीरे धीरे वहां से जो है वो कैसे लोग लिबर्टी की तरफ बढ़े, ठीक है, और फ्यूडलिज्म से कैपिटलिज्म की तरफ जो शिफ्ट हुआ, वो सारी चीजें हम समझेंगे वर्ल्ड हिस्ट्री में, राइट। लेकिन भारत में रेनेसांस इसलिए पूरी तरह नहीं कहा जा सकता क्योंकि वो जो बेड़ियां हैं ना रूढ़िवाद की, वो आज तक हैं, पूरी तरह से आजादी नहीं मिली है। ये जो ब्रह्मो समाज द्वारा जो सोशल रिफॉर्म शुरू किया गया या जो शुरुआती जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस थी, इन्होंने जो भारत में कल्चरल अवेकनिंग लाने की कोशिश करी है, सोशल रिफॉर्म्स लाने की कोशिश करी है, इनके जो एफर्ट्स थे ये भी तरह फ्रूटफुल नहीं हो, हो सके और ज्योग्राफिकली कंस्ट्रेंट रह गए। क्यों रह गए, आज हम उन सारी चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहली चीज जो हमें समझनी है कि भारत में सामाजिक कुरीतियां हैं, यानी कि बहुत सारी माल प्रैक्टिसेस हैं सोशल, राइट। जैसे कि जैसे कि सती प्रथा एक बहुत बड़ी समस्या है भारत की सोसाइटी की। सती प्रथा आप लोग जानते हैं, भली भांति हम सब समझते हैं सती प्रथा क्या है। अगर नहीं जानते हैं तो मैं एक बिल्कुल ब्रीफ जो है वो डिस्क्रिप्शन देता हूं सती प्रथा का। अगर किसी पुरुष की मृत्यु हो जाए तो उस पुरुष की जो वाइफ है, उस वाइफ, उस विडो को अब स्व इच्छा से अपने देह का अंत करना है, यानी स्व इच्छा से अपने शरीर को अग्नि देनी है खुद। This is the concept. लेकिन सोसाइटी में इंप्लीमेंट कैसे किया गया? जो फैमिली थी, जो फैमिली होती थी, अगर मान लीजिए किसी एक फैमिली के किसी पुरुष की मृत्यु हो गई तो उसकी जो वाइफ है या जो उसकी वाइफ्स हैं, क्योंकि पोलिएंड्री वहां पर जो है वो काफी फेमस है, उसकी जो वाइफ्स हैं उन सब वाइफ्स को जो है वो लेकर चिता पर जिंदा जला जिंदा बिठा दिया जाता था और जबरदस्ती उन्हें जला दिया जाता था उनकी इच्छा के विरुद्ध। इसे कहा गया सती प्रथा। और यह भारत की सोसाइटी की बहुत बड़ी समस्या थी। Not just this, उसके अलावा जो भारत में कास्ट सिस्टम की वजह से जो भारत की हिंदू सोसाइटी वर्णों व्यवस्था में बटी थी और हर एक वर्णों में जो अलग अलग जातियां थी, उन जातियों का जो आपस में मतभेद था और जो ऊंच और नीच की एक बहुत बुरी कुरीति थी जो भारत में फैली हुई थी, एक ये बहुत बड़ी समस्या थी भारत की सोसाइटी की, जो कि आज भी है। सती प्रथा तो भले ही खत्म हो गई है भारत से, लेकिन जाति प्रथा आज भी भारत में प्रचलित है। ठीक है, उसके अलावा ये बेसिक चीजें हम सब जानते हैं, ये हमारी सोसाइटी की ये जो कमियां हैं we all know. लेकिन आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि राजा राम मोहन रॉय ने कैसे इन सब चीजों को टैकल किया या शुरुआती ब्रह्मो समाज ने कैसे टैकल किया इन समस्याओं को। और हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि वो कितना सफल हो सके और अगर ये समस्याएं आज तक हैं तो ऐसा क्यों है कि ये समस्याएं आज तक हैं, जबकि इन सामाजिक कुरीतियों को दूर करने की कोशिश बहुत लंबे समय तक कई जो सोशल इंटेलेक्चुअल्स है उन्होंने की है और अपने जीवनों की आहुति दी है उन लोगों ने, लेकिन ये समस्याएं भारत के समाज से नहीं दूर हो सकी। ठीक है, आज हम इन चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। तो आज के सेशन को पढ़ने के लिए हमारे पास क्या बैकग्राउंड है? हमारे पास ये बैकग्राउंड है कि जो मेडाइवल इंडिया है उससे मॉडर्न इंडिया की तरफ मूव, मेडाइवल पीरियड से मॉडल में मॉडर्न इंडिया या मॉडर्न पीरियड में मूव कर रहे हैं। ठीक है, अकॉर्डिंग टू अंग्रेज ब्रिटिशर्स के अकॉर्डिंग सत्रह सौ सत्तावन प्लासी की लड़ाई के बाद भारत जो है वो मॉडर्न पीरियड में मूव हुआ है भारत। ठीक है, लेकिन भारतीय इतिहासकारों का मानना जो है वो उससे अलग है। भारतीय इतिहासकारों में अभी तक एक मत नहीं है कि भारत ने मॉडर्न टाइम्स में कब कदम रखा, लेकिन सभी का यह मानना है कि अठारहवीं शताब्दी में रखा है। ठीक है, सो that means अठारहवीं शताब्दी से पहले जितना भी दिल्ली सल्तनत काल, मुगल सल्तनत काल, दक्षिण भारत में जो हिंदू राज्य थे या अन्य मुस्लिम राज्य थे, उसके अलावा जितने भी एम्पायर्स या डायनेस्टीज थी इंडिया में, वहां पर जो कुरीतियां चल रही थी वही कुरीतियां अभी भी कंटिन्यूड हैं। ऐसा नहीं है कि अंग्रेजों के आ जाने से और ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन भारत में फैल जाने से वो खत्म हो गई, लेकिन अंग्रेजों के आ जाने से अंग्रेजी भाषा भारत में आई और अंग्रेजी भाषा के साथ साथ जो वेस्टर्न थिंकिंग है, जो रेनेसांस यूरोप में आया, और रेनेसांस के आने की वजह से जो लिबर्टी, फ्रेटर्निटी, इक्वालिटी की जो भावनाएं फ्रेंच रेवोल्यूशन ने बढ़ाई वो भारत में पहुंची। और उन्हीं उन्हीं सब आइडियाज पर अब भारतीय जो इंटेलेक्चुअल है वो ग्रो करना शुरू हुए। और जो भारतीय इंटेलेक्चुअल ने वेस्टर्न साइंसेज और जो वेस्टर्न आइडियोलॉजीज, ह्यूमैनिटीज की जो आइडियोलॉजीज हैं, उसके अलावा तर्क शक्ति यानी कि जो फैक्चुअल एनालिसिस या लॉजिकली लॉजिकल थिंकिंग का जो एक ट्रेंड बन रहा है वेस्ट में, उसको भारत में जो इंट्रोडक्शन मिला है और भारत में बंगाल में ही क्यों इंट्रोडक्शन मिला है, इन सारी चीजों को आज हम समझेंगे। तो ये बैकग्राउंड है कि भारत में सोशल कुरीतियां फैली हुई हैं, भारत में अंग्रेजों की वजह से वेस्टर्न एजुकेशन आ गई है, और भारत की जो सोशल कुरीतियां हैं और जो वेस्टर्न आइडियाज हैं, अब इन दोनों का आपस में क्लैश है। इनके क्लैश को हमने सोशल रिफॉर्म्स के तौर में पढ़ना है। ठीक है, तो शुरू करते हैं, आइए। तो सबसे पहला ही पॉइंट देखिएगा, राजा राम मोहन रॉय की एक स्टेटमेंट से शुरू करते हैं हम। ये कथन राजा राम मोहन रॉय का है। पॉइंट है देखिएगा, I regret to say that the present system of religion adhered adhered to by the Hindus is not well calculated to promote their political interest. It is, I think, necessary that Some change should take place in their religion at least for the sake of their political advantage and social comfort. यहां पर राजा राम मोहन रॉय कहते हैं कि जो हिंदू एरिस्टोक्रेसी है ना, उसने जो कानून, उसने जो सामाजिक कानून जो पकड़ के बैठे हुए हैं वो वो उनके पॉलिटिकल गेन के लिए जो है वो सही नहीं है। क्यों? क्योंकि वो सामाजिक कानून जिनसे वो चिपके हुए हैं, जिनसे वो जुड़े हुए हैं, उन्हीं सामाजिक कानूनों की वजह से अंग्रेजों ने उनको एक्सप्लॉइट कर दिया। That means बदलते समय के साथ उन्होंने अपने आप को बदला नहीं। तो यहां पर इस पहली स्टेटमेंट से राजा राम मोहन रॉय क्लियर कर देते हैं कि किस तरह धर्म को पॉलिटिकली इस्तेमाल किया जाता है, या एरिस्टोक्रेसी जो है, जो एरिस्टोक्रेसी क्लास है, समझ रहे हैं आप, जो रूलिंग क्लास है, वो किस तरह धर्म का इस्तेमाल जनता को मैनिपुलेट करने में करती है। इस चीज को उन्होंने सबसे पहले प्रेजेंट किया। और फिर वो कह रहे हैं कि अगर तुम्हें जनता को मैनिपुलेट करने में धर्म का इस्तेमाल करना है तो सही तरीके से करो, एटलीस्ट ऐसे करो कि सोशल कंफर्ट क्रिएट हो, ऐसे करो कि लोगों का ही भला हो और आपको आपके जो पॉलिटिकल गेन्स हैं वो भी मिले आपको। तो वही आज हम देखेंगे कि किस तरह के जो है वो रिलीजियस चेंज चाहते थे राजा राम मोहन रॉय और उनके रिलीजन को लेकर क्या सोच थी, आज हम उनको समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहली चीज एस्टेब्लिश कर ली हमने कि पॉलिटिकल गेन्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है रिलीजन को, किसके द्वारा? एरिस्टोक्रेसी द्वारा। सबसे पहली चीज हमने एस्टेब्लिश करी, ठीक है। तो आपको ये चीजें ध्यान रखनी है। ये अगर आप एक एडमिनिस्ट्रेटर बनना चाहते हैं ना, तो मैंने आपको पहले भी बोला था कि न्यूट्रल रहकर सोचना शुरू कीजिए, बहुत बार मैं बोलता हूं। और दूसरी चीज मैं इस YouTube के मंच से आपको समझाना चाहूंगा कि अपना थोड़ा सा जो है वो लॉजिकल बढ़ाइए, लॉजिक लगाना जो है वो शुरू कीजिए, जो कि राजा राम मोहन रॉय आज बोलेंगे भी कि तर्क संहिता को इंप्रूव कीजिए अपने अंदर, लॉजिक लगाने की कोशिश कीजिए हर चीजों में, ठीक है। और इस चीज को समझिए कि किस तरह जो एरिस्टोक्रेसी है, जो रूलिंग क्लासेस हैं पूरी दुनिया में, मैं केवल भारतीय उपमहाद्वीप की बात नहीं कर रहा हूं, पूरी दुनिया में जो एरिस्टोक्रेसी है उसने किस तरह धर्म का उपयोग किया लोगों को मैनिपुलेट करने के लिए, और आज तक जो है वो किया जा रहा है। तो आज यही, क्योंकि पूरा का पूरा टॉपिक हमारा किस पे बेस्ड है, सोशल रिफॉर्म्स पे, तो आज का मुद्दा हमारा यही रहने वाला है, ठीक है। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, इस तरह मैं अब धीरे धीरे जो है वो बहुत सारे सोशल कॉन्सेप्ट्स लेकर आऊंगा, क्योंकि मैंने क्या कहा था, मैंने कहा था कि जीएस वन का सोसाइटी का जो बेस है वो मैं आपका क्रिएट करके दूंगा। तो इन्हीं सब टॉपिक्स के माध्यम से मैं जीएस वन सोसाइटी का बेस आपको क्रिएट करके दूंगा। तो धर्म, धर्म निष्पेक्षता, सेक्युलर, सेक्युलरिज्म क्या है, रिलीजन क्या है, ये सब जो है वो जीएस वन सोसाइटी का हिस्सा है, ठीक है।
और आपको निबंध लिखने में भी काम आता है, आपके एथिक्स के सवालों में भी काम आएगा। तो बहुत ज़रूरी है कि आपको वहां पर कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी हो, ठीक है। तो अगर सिंपल सी बात है, जैसे कि मैंने कहा कि अगर आप एडमिनिस्ट्रेटर बनना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप उस ओहदे पे पहुंचे, तो ये सोसाइटी किस तरह काम करती है, एरिस्टोक्रेसी किस तरह काम करती है, आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं कि आप रूल्ड रहे, है ना, एरिस्टोक्रेसी आप पे जो है वो शासन करती रहे, तो आप मैनिपुलेट हो सकते हैं, वो आपकी स्वेच्छा है। लेकिन मेरी कोशिश यही रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को अवेयर करूं। अगर मुझे ये मंच उपलब्ध हुआ है तो मैं इस मंच का जो है वो इस्तेमाल करूं आपको अवेयर करने के लिए, ताकि आपके दिमाग में जागृति आए। भले ही आप मेरे कॉन्सेप्ट से एग्री करते हो या ना करते हो, लेकिन एटलीस्ट आपके दिमाग में ये क्वेश्चन तो जाए कि क्या ऐसा है या नहीं है। आप सोचना शुरू करें, राइट, आप सोचना शुरू करें। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि आप जो है वो अपनी तरफ से, मैंने बोला था ना originality of thoughts, answer writing में क्या चाहिए, ओरिजिनलिटी ऑफ थॉट्स, कि, कि जो थॉट्स हैं आपके वो कितने ओरिजिनल हैं, कितना किसी किताब या किसी नोट से उठाकर लिखा है आपने, यही एग्जामिनर देखना चाहता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। He wrote Gift to Monotheist Tuhfat ul Muwahhidin in अठारह सौ नौ। अठारह सौ नौ में उन्होंने तोहफत उल मुहावदीन लिखा, Gift to Monotheist, and translated into Bengali the Vedas and the five Upanishad to prove his conviction that ancient Hindu text support monotheism. अब यहां पर जो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है राजा राम मोहन रॉय का, हमें समझना है, वो है मोनोथीज्म, यानी एक ईश्वरवाद। राजा राम मोहन रॉय ने किस चीज पर प्रेशर डाला? उन्होंने कहा कि ईश्वर कितने हैं? केवल एक है। Raja Ram Mohan Roy was a well learned, बहुत बहुत ज्यादा जो है वो पढ़ा लिखा इंसान था। कैसे? क्योंकि वैसे तो वो न्यू टेस्टामेंट पढ़ सकते थे जो कि अंग्रेजी भाषा में, अंग्रेजी में लिखा गया था बाइबल का, लेकिन उन्होंने ओल्ड टेस्टामेंट पढ़ने के लिए जो ओरिजिनल, अगर ओरिजिनल बाइबल को पढ़ने के लिए उन्होंने हिब्रू और ग्रीक भाषाओं को पढ़ा। अगर उन्हें कुरान के बिल्कुल ओरिजिनल टेक्स्ट पढ़ने थे तो उन्होंने फारसी की स्टडी करी, उन्होंने अरबी भी सीखी, उनको उर्दू का भी लहजे पता थे, ठीक है। उसके अलावा उनको संस्कृत की बेहतरीन नॉलेज थी, बंगाली, असमी भाषाएं, इन सब यानी कि लगभग एक दर्जन भाषाएं वो जानते थे। और उन्होंने जो मोनोथीज्म का जो जो आइडिया रखा है ना सामने, उन्होंने जो कहा है कि हर धर्म, उन्होंने कुरान को स्टडी किया, उन्होंने बाइबल को स्टडी किया, उन्होंने जो ओरिजिनल वेद है उनको स्टडी किया, उन्होंने बौद्धिस्ट और जैन जो टेक्स्ट हैं उनको स्टडी किया, उन्होंने उपनिषदों वेदांतों को स्टडी किया और अंत में उन्होंने कंक्लूजन निकाला। ऐसा नहीं है कि उन्होंने हवा में कोई चीज बोली। क्यों? क्योंकि अगर भारत में जो कुरीतियां हैं वो अगर धर्म की इन पुस्तकों के वजह से उनको, अगर ये जो धर्म की जो पुस्तकें हैं अगर इनकी वजह से उन कुरीतियों को क्रेडिबिलिटी मिल रही है, भले ही इन पुस्तकों में लिखा हो या ना हो, लेकिन क्रेडिबिलिटी इन पुस्तकों के नाम पर अगर मिल रही है, तो अपने आप को सबसे पहले जो है वो राजा राम मोहन रॉय ने प्रिपेयर किया। सबसे पहले उन्होंने यही पढ़ डाली सारी की सारी किताबें, खुद से उन्होंने चेक किया कि ऐसा है भी सोसाइटी उन उन किताबों में लिखा या नहीं, और अंत में उन्होंने यह कंक्लूड किया। और उनके पास सारे तर्क थे, जहां जहां पर उनके शास्त्रार्थ हुए ना, उन्होंने ये बात क्लियर सबूत में दिखाई है कि देखो अगर आप उपनिषदों की बात कर रहे हैं तो इस मुंडक उपनिषद में यहां पर क्लियर लिखा है, या ईशा उपनिषद में यहां पर क्लियर लिखा है, या इस अमुक वेद में यहां पर यह बात क्लियर लिखी है, या उसके अलावा इस तरह कुरान में जो है वो ये बात क्लियर लिखी है, जो ओल्ड टेस्टामेंट में है यहां पर ये क्लियर लिखा है। उन्होंने अपने जो भी जो भी थ्योरीज थी उसके लिए उन्होंने फैक्ट्स तैयार करे। तो यहां पर मैसेज ये है कि अगर आप कोई रेडिकल ओपिनियन जनरेट करते हैं तो उसको बैकअप करने के लिए क्रेडिबल फैक्ट्स आपके पास तैयार होने चाहिए। सो that means अगर पिछले ढाई तीन हजार सालों से चली आ रही किसी ढाई तीन हजार साल, समझ रहे हैं आप, ढाई तीन हजार साल की कोई वेल एस्टेब्लिश्ड वेल इंस्टीट्यूशनलाइज्ड कोई प्रक्रिया है, कोई प्रोसेस है, उसको अगर आपको चैलेंज करना है तो आपको थॉरली अपने आप को तैयार करना पड़ेगा। राजा राम मोहन रॉय ने इन सभी टेक्स्ट को डिटेल में पढ़ा, समझा और फिर अपने पॉइंट्स रखे कि देखिए किसी भी वेद में, किसी भी वेदांत में, किसी भी उपनिषद में, वैसे वेद और उपनिषद की बात की जाए, वेदांतों की ना की जाए, राइट, क्योंकि उनका फोकस वेद और उपनिषदों पे था। उन्होंने कहा कि वेदों और उपनिषदों में कहीं भी मूर्ति पूजन के बारे में नहीं लिखा है, कहीं भी बहुएश्वरवाद के बारे में नहीं लिखा है। अगर अगर ब्राह्मणिकल कल्चर ये क्लेम करता है कि वेदों से उपजा है सारा ज्ञान भारत का, तो वेदों में इतने जो देवी देवता हैं इन सब के बारे में लिखा ही नहीं, राइट। सो that means उन्होंने यहां पर जो है वो क्लियर कर दिया कि आइडल वर्शिपिंग नहीं है भारत की प्रैक्टिस। आइडल वर्शिपिंग ये प्रीस्टली जो क्लास है भारत की, इनके द्वारा डेवलप की गई है ताकि जो मासेस हैं उनको उलझा के रखा जा सके, ऐसा राजा राम मोहन रॉय ने कहा। यह उनका तर्क था, इसीलिए उन्होंने प्रेशर डाला कि मोनोथिज्म होना चाहिए। अब यह बात उन्होंने केवल हिंदू धर्म के लिए नहीं कही, उन्होंने मुस्लिम धर्म के लिए भी कही, इस्लाम के लिए भी कही, क्योंकि इस्लाम में एक एक ईश्वरवाद है उनका। इस्लाम में क्या है कि अल्लाह जो है वो उनके एक ही ईश्वर है। तो यहां पर उन्होंने जब अल्लाह को एक ईश्वर बोला, राइट, और उन्होंने कहा कि जो हिंदू जो पौराणिक ग्रंथ है उसमें जो ईश्वर की बात की गई है, जो कुरान में अल्लाह की बात की गई है, या जो ओल्ड टेस्टामेंट ओल्ड टेस्टामेंट में जो जीसस की बात की गई है, वो सभी जो है वो एक ही शक्ति को रिप्रेजेंट करते हैं। वही जो है वो यूनिलैटरल, जो एक ही जो है वो शक्ति है, एक ही परमात्मा है, एक ही भगवान है सबका। ये आइडिया था किसका? राजा राम मोहन रॉय का। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चीज को मैं इतना डिटेल में क्यों एक्सप्लेन कर रहा हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि ये सारी चीजें आपके दिमाग में डलें, क्योंकि बहुत हो सकता है कि आप लोग जो है वो आ, मतलब राजा राम मोहन रॉय के पॉइंट से भी कई लोग अभी डिफाई कर देंगे कि ये कैसी बात कर रहा है, है ना, इतने सारे देवी देवता है हमारे, ये देवता हमारे, वो देवता, राइट। जैसे कि मैं खुद पर्सनली मैं हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करता हूँ और हमारे यहाँ पर जो है वो हमारे ट्राइबल देवी देवता होते हैं, ठीक है। और अगर राजा राम मोहन रॉय कह रहे हैं कि एक ही ईश्वर है, तो मेरी अगर ट्राइबल कम्युनिटी ये बात अभी सुने तो उनके लिए बहुत चैलेंजिंग हो जाएगा ये बात समझना, इस चीज को डाइजेस्ट करना। तो वही चीज जो है वो उस समय अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी के पहले दशक में मान के चलिए उस सोसाइटी को कितनी ज्यादा चैलेंजिंग लगी होगी ये बात। और इस तरह का इस तरह की रेडिकल बात करना और फिर अपनी बात पर अड़े रहना और फिर अपने साथ एक जनमत को इकट्ठा करना, ये काफी बहादुरी की बात है, क्योंकि ऑन अ डेली बेसिस उनको धमकाया जाता होगा कि हम कभी भी आपको मार सकते हैं, तो वो हर रोज मौत के थ्रेट के सामने उठते होंगे, सोकर जब भी उठते होंगे तो उनके सामने यार सोते हुए भी उनके ऊपर हमेशा जो है वो मृत्यु का खतरा बना रहता होगा। तो काफी आप मान सकते हैं कि एक बहादुर इंसान थे राजा राम मोहन रॉय। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, In eighteen fourteen he set up the Atmiya Sabha और सोसाइटी ऑफ फ्रेंड्स। याद रखिएगा ये फैक्ट्स हैं। eighteen fourteen Atmiya Sabha in Calcutta to propagate the monotheistic ideals of the Vedanta and to campaign against idolatry, caste rigidities, meaningless rituals and other social ills. सामाजिक क्या क्या कुरीतियां हैं यहां पर देखिए लिस्टेड है। आइडोलेट्री यानी कि मूर्ति पूजन, कास्ट रिजिडिटीज यानी कि जो जाति व्यवस्था है उसमें जो बहुत ज्यादा रिजिडिटी है, यानी कि अगर कोई व्यक्ति, रिजिडिटी का मतलब यह है कि मान लीजिए किसी सोसाइटी में आमुख ऊंच और आमुख नीच जात है, ठीक है, तो ये बटा हुआ है बहुत सॉलिड तरीके से कि जो ये जो डाउन ट्रॉडन है, जो नीचे तबके के व्यक्ति हैं, उनको उनकी जो सोशल लिबर्टीज हैं वो फिक्स हैं कि वो इस कुएं में कुएं से जाकर पानी नहीं पी सकते, वो इस नहर में नहा नहीं सकते, वो गांव के इस एरिया में नहीं मूव कर सकते, वो इस मंदिर के अंदर नहीं जा सकते, इस इस याद इस जो है वो ठाकुर के सामने उनको सर झुकाना पड़ेगा। तो ये सारी चीजें जो है वो क्या है, फिक्स्ड थी, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं करते हैं तो समाज में उनको सजाएं दी जाती थी। ये तो मैं केवल डे टू डे की बातें कर रहा हूं। शादी कर लेना, दो कास्ट जो है वो ऊपर नीचे शादी हो जाना, वो तो मतलब मृत्यु दंड था ऐसी चीजों के लिए, तो आज तक भी है, आज तक देखिए ऑनर किलिंग हो रही है, राइट। तो उस समय तो कितना ज्यादा होता होगा, खानदान के खानदान खत्म कर दिए जाते होंगे, राइट। तो ये जब समाज में इतनी सारी कुरीतियां फैली हुई हैं, अब ये अब आप, आपका सवाल ये बनना चाहिए कि सोसाइटी में ये कुरीतियां क्यों हैं, राइट। सबसे बेसिक सवाल आपके दिमाग में आना चाहिए कि अगर ये ऊंच नीच है सोसाइटी में तो ये क्यों है। वैसे तो मैं वर्ण व्यवस्था और जातीय व्यवस्था की स्थापना पर, है ना, ये जो पूरा कास्ट सिस्टम है इसके एस्टेब्लिशमेंट पर एक पूरा प्रॉपर सेशन अलग से लूंगा, राइट। उसमें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, बिल्कुल बारीकी से समझेंगे हम कि कैसे कास्ट सिस्टम या वर्ण व्यवस्था डेवलप हुई है, वर्ण सिस्टम कहां, क्या क्या इसके पॉजिटिव पॉइंट हैं अगर हैं तो, नेगेटिव पॉइंट्स क्या हमारी सोसाइटी में, आज तक क्या क्या नेगेटिव पॉइंट चले आ रहे हैं, और थ्रू आउट the history जितने भी हम डायनेस्टीज और ये सब एरा जो पढ़ते आएंगे या जितने भी एम्पायर्स को हम स्टडी करते आएंगे तो वहां पर मॉडिफिकेशन, मैंने आपको कहा ना हिस्ट्री में हमें क्या समझना है, the process of change, और ये जो प्रोसेस ऑफ चेंज वाली जो आइडियोलॉजी है हमें ये एंशिएंट और मेडिवल के लिए रखनी है। मॉडर्न में थोड़ा सा हमारा अप्रोच अलग है, माइलस्टोन टू माइलस्टोन वाला है हमारा अप्रोच मॉडर्न के लिए, है ना। मैंने आपको समझाई ये चीज़। खैर वहां पर मैं आपको जाति व्यवस्था समझाऊंगा, लेकिन फिर भी आपके दिमाग में सवाल आना चाहिए कि ये क्यों है। तो उसका बिल्कुल अगर बेसिक अगर आपको जवाब दूं अगर मैं, तो बिल्कुल बेसिक जवाब ये है कि जो रूलिंग क्लास है उसका कंट्रोल वन परसेंट जो है उसका निन्यानवे परसेंट जो बाकी जनता है उस पर कंट्रोल अगर बनाए रखना है तो किसी तरह की ऊंच और नीच की व्यवस्था होनी चाहिए। वही है भारत की जाति व्यवस्था। या ऐसा नहीं है कि ये जाति व्यवस्था भारत में ही थी, इसी तरह की किसी ना किसी तरह की जो सोशल स्ट्राटा है, यानी कि जो ऊंच और नीच है सोसाइटी में, हमें दुनिया में हर जगह देखने को मिलेगी। जहां जहां पर फ्यूडल लॉर्ड्स रहे हैं, जहां जहां भी एम्पायर्स रहे हैं, वहां पर हमें ये चीजें देखने को मिलेंगी। अलग अलग उनकी इंटेंसिटी रही होगी, लेकिन सिमिलर पैटर्न हमें कहीं ना कहीं हर जगह देखने को मिल ही जाएगा। तो खैर उसके लिए एक अलग से सेशन लूंगा, लेकिन क्यों है तो क्यों का जवाब बेसिक ये है कि ऊंच और नीच बनी रहे। जितना ऊंच और नीच बनी रहेगी, जितना सोशल डिफरेंस रहेगा, उतना जो वेल्दीएस्ट वन परसेंट है, उतना जो रूलिंग क्लास है वो आम जनता पर कंट्रोल बनाकर रखेगी। इसीलिए ये सोसाइटी में स्ट्राटा बटे हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट चीज देखिएगा, He declared that Vedanta is based on reason and that if reason demanded it, even a departure from the scriptures is justified. उसने क्लियर कर दिया राजा राम मोहन रॉय ने कि जो वेद, वेदांत, उपनिषद है ना, ये सब जो है वो लॉजिकल रीजनिंग पे बेस्ड है। अगर आप थॉरली उन्हें स्टडी करेंगे ना, तो जिन लोगों ने कंपाइल किए हैं वेद, उन्होंने अपने हिसाब से जो एनवायरनमेंट को स्टडी किया, अपने हिसाब से जो अपने इमीडिएट एटमॉस्फेयर एनवायरनमेंट में घटती हुई घटनाओं को जो डॉक्यूमेंट किया, उसमें से बेस्ड जो है वो साइंटिफिक फिनोमिना को कंक्लूजन के तौर पर उन्होंने लिखा है। ठीक है, चाहे वो बदलते हुए मौसम हो, चाहे वो बीमारियों का फैलना हो, बीमारियों का इलाज हो, राइट, इन सारी चीजों को उन्होंने जो है वो डॉक्यूमेंट किया है और उन्होंने अपने हिसाब से लॉजिक लगाया है, राइट। और अगर बदलते समय के साथ आपका लॉजिक ये बोलता है कि ये अब आगे कैरी करने लायक नहीं है, क्यों? क्योंकि बदलते हुए समय के साथ सिचुएशंस बदल जाती हैं। जैसा कि पंद्रह सौ बीसी में जो हालात थे वो अब नहीं है। सो that means जो चीजें पंद्रह सौ बीसी में वैलिड थी वो अब नहीं होनी चाहिए। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं एक छोटी सी बात बताता हूं आपको। मैं पंद्रह सौ बीसी में ऋग्वेद में पुत्र प्राप्ति के ऊपर लिखा है कि पुत्र प्राप्ति जो है वो एक बहुत एक बहुत जरूरी चीज है और पुत्री की प्राप्ति को बिल्कुल भी सेलिब्रेट नहीं किया जाता। अब इस चीज के पीछे अगर लॉजिक ढूंढ ढूंढ ढूंढा जाए तो एक हल्का सा लॉजिक ये बनता हुआ दिखता है कि उस समय की जो ट्राइबल सोसाइटीज थी वो आपस में हमेशा लड़ती रहती थी, राइट। सो that means जिस सोसाइटी, जिस ट्राइब में, जिस क्लैन में ज्यादा आदमियों की संख्या होगी वो डेफिनेटली ज्यादा मजबूत होगा, राइट। इसीलिए पुत्र प्राप्ति को पुत्र प्राप्ति को जो है वो क्या माना गया है, एसेंशियल माना गया है, और पुत्री की प्राप्ति को जो है वो एसेंशियल नहीं माना गया। ठीक है, इसका मतलब ये नहीं है कि पुत्री की प्राप्ति जो है वो बुरी, इतनी ज्यादा बुरी बात है सोसाइटी में, लेकिन वो उस समय के लिए जो है वो कुछ हद तक, ऐसा नहीं है पूरी तरह जो है वो ठीक है, लेकिन कुछ हद तक जो है वो वहां पर फिजिबल लगता है वो पॉइंट कि हाँ लड़ने के लिए एक क्लैन में ज्यादा आदमी होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि महिलाएं नहीं लड़ती थी, ये भूल के ही मत सोचिएगा। जो शुरुआती क्लैन्स रहे हैं, चाहे भारत के हो, भारतीय उपमहाद्वीप के हो या एशिया माइनर के हो, यूरोप के हो, महिलाएं शुरुआती क्लैन्स में महिलाएं भी लड़ती थी। लेकिन ऑब्वियसली अगर पुरुषों की संख्या ज्यादा होगी लड़ने की तो इफेक्टिव रहेगा वो क्लैन, ठीक है। तो वहां पर यह लॉजिक कुछ हद तक माना जा सकता है कि सही है, लेकिन उसी लॉजिक को मैनिपुलेट करके महिलाओं की स्थिति को बिगाड़ा गया और वो लगातार बिगड़ती चली आई लेटर वैदिक काल से। और समझ रहे हैं आप, महिलाओं की स्थिति वैदिक काल के बाद, मैंने वैदिक काल में पूरा सेशन लिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो उसको डेफिनेटली देखिएगा, ठीक है।
महिलाओं की स्थिति लेटर वैदिक काल से लगातार गिरती आई है और राजा राम मोहन रॉय के एक्शंस के थ्रू ही थोड़ा सा सोसाइटी में महिलाओं की सिचुएशन में रिवाइवल आना शुरू हुआ। उसके बाद अब धीरे धीरे सोसाइटी में, भारतीय उपमहाद्वीप की सोसाइटी में महिलाओं की स्थिति सुधर रही है। अभी भी पूरी तरह सुधरी नहीं है लेकिन सुधर रही है। और शुरुआत कहां से हुई? राजा राम मोहन रॉय के इंडिविजुअल एक्शन से, और फिर उसके बाद उन्होंने जो संगठन बनाए हैं, ठीक है। और शुरुआत किस क्षेत्र से हुई? तो बंगाल के क्षेत्र से हुई, ठीक है। तो यहां पर आपको समझना पड़ेगा कि किस तरह सोसाइटी जो है वो हमारी काम कर रही थी और काम कर रही है। मैंने बोला ना प्रोसेस ऑफ चेंज, हर चीजों को हमें समझना पड़ेगा, तभी हम प्रेजेंट डे में हो रही जितनी भी घटनाएं हैं उनको ठीक तरीके से परसीव कर सकेंगे और बेहतर तरीके से एक आंसर लिख सकेंगे, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, In his Precepts of Jesus अठारह सौ बीस में लिखी, he tried to separate the moral and philosophical messages of the New Testament with which he praised from its miracle stories. Now ये जो न्यू टेस्टामेंट की मैं बात करता हूं, न्यू टेस्टामेंट और ओल्ड टेस्टामेंट दो जो है वो बोल सकते हैं आप एडिशंस हैं बाइबल के। जो ओल्ड टेस्टामेंट है वो हिब्रू में लिखा गया, यानी कि यहूदियों की भाषाओं भाषा में। जो न्यू टेस्टामेंट है वो लैटिन और फिर धीरे धीरे उसको अंग्रेजी में लिखा गया, ठीक है। सो जो न्यू टेस्टामेंट है उसमें जो पॉइंट्स लिखे हैं वो ओल्ड टेस्टामेंट से काफी ज्यादा अलग है। न्यू टेस्टामेंट में जो जीसस है उसको मिरेकल्स यानी कि उसके पास चमत्कार करने की क्षमता और बहुत सारे एक्शंस जो हैं वो जीसस द्वारा लिए गए जो भी एक्शंस हैं उनको चमत्कार के रूप में दिखाए गए हैं। तो यहां पर राजा राम मोहन रॉय जब हिंदू समाज को क्रिटिसाइज कर रहे थे तब जो क्रिश्चियन मिशनरीज हैं वो बहुत खुश हो रहे थे कि ये व्यक्ति देखो खुद जो है वो भारतीय है और हिंदू समाज को क्रिटिसाइज कर रहा है, इनफैक्ट ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है, और हिंदू सोसाइटी को क्रिटिसाइज कर रहा है, ये आज नहीं तो कल क्रिश्चियनिटी को जो है वो अडॉप्ट कर लेगा। क्यों? क्योंकि क्रिश्चियनिटी की वो क्रिश्चियनिटी को प्रेज कर रहे थे वो किस चीज को लेकर? क्रिश्चियनिटी में जो लॉजिक लगाना, जो ह्यूमनिज्म के लिए बात की गई है, सोसाइटी को सुधारने की जो बात की गई है, राइट, जो क्रुएलिटी के खिलाफ जो बात की गई है, या जो पीस, या जो आप बोल सकते हैं कि एक बहुत डिसेंट जो है वो इंसान का करेक्टर होना चाहिए, इस चीज़ को, क्योंकि जीसस को जो दिखाया है एक बहुत मतलब एक बहुत ज़्यादा डिसेंट व्यक्ति दिखाया है जीसस को, राइट। भले ही उसने मिरेकल्स किए हैं, न्यू टेस्टामेंट में ये दिखाया है कि जीसस ने मिरेकल्स किए हैं, उस चीज़ को अवॉइड किया राजा राम मोहन रॉय ने कि मिरेकल वाली बात को मैं नहीं मान रहा, लेकिन उसके अलावा जो बातें बोली है ना उस चीज़ को मैं जोड़ता हूँ अपने साथ। तो यहाँ पर क्रिश्चियन मिशनरी जो पहले खुश हो रहे थे राजा राम मोहन रॉय से, वो अब चिढ़ गए। क्यों खुश इसलिए थे क्योंकि वो हिंदू कल्चर को क्या कर रहा था, क्रिटिसाइज, और फिर परेशान इसलिए हो गए क्योंकि उसने न्यू टेस्टामेंट को भी क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया, ठीक है। तो यहां पर यह पॉइंट हमने समझा।
और किस अपने अभिलेख से उन्होंने क्रिटिसाइज किया है? तो प्रीसेप्ट्स ऑफ जीसस जो कि अठारह सौ बीस में लिखी है उन्होंने। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। लास्ट पॉइंट देखिएगा, He earned the wrath of missionaries over his advocacy to incorporate the messages of Christ into Hinduism. जो क्रिश्चियन मिशनरीज हैं वो खिलाफ हो गए किसके? राजा राम मोहन रॉय के। क्यों? क्योंकि राजा राम मोहन रॉय ने जो क्राइस्ट के मैसेजेस हैं उसको हिंदुइज्म में ऐड करने की बात करी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्ट सवाल बनते हैं इन, इन पॉइंट से, इसीलिए मैं इनको इतना एलोबरेट करने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आपको ये छोटी छोटी चीजें जो है वो बारीकियां समझ आए। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, Raja Ram Mohan Roy founded the Brahmo Sabha in August अठारह सौ अट्ठाईस। अब शुरू करते हैं ब्रह्मो समाज के बारे में। It was later renamed Brahmo Samaj. पहले ब्रह्मो सभा थी अगस्त अठारह सौ अट्ठाईस में और फिर ब्रह्मो समाज के नाम से जानी गई। The Samaj was committed to, अब समाज जो है वो बेसिक आइडियोलॉजीज क्या कहती है ब्रह्मो समाज की, देखिएगा, to worship and adoration of eternal unsearchable immutable being who is the author and preserver of the universe. उन्होंने कहा कि एक शक्ति है जो कि इस यूनिवर्स का ऑथर है और इस यूनिवर्स का प्रिजर्वर है, यानी कि एक ईश्वर है, उसकी हमें पूजा करनी है। और पूजा कैसे करनी है? ऐसा नहीं है कि मूर्ति उसकी पूजनी है, नहीं, उसकी कोई मूर्ति नहीं है, उसका कोई रूप नहीं है, वो बस इस यूनिवर्स में मौजूद है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, प्रेयर्स, मेडिटेशन एंड रीडिंग। कैसे पूजा कैसे की जाएगी? प्रेयर से, मेडिटेशन से और रीडिंग से। रीडिंग्स किसकी? उपनिषद और वेदों की। Prayers, meditation and readings of Upanishads were were to be the forms of worship and no graven image, statue or sculpture, carving, painting, picture, portrait etcetera were to be allowed in Samaj buildings. So that means यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि प्रेयर करनी है, मेडिटेशन करना है आपको, रीडिंग्स करनी है उपनिषद और वेदों की, उसके अलावा किसी भी तरह की मूर्ति, किसी तरह का स्कल्पचर, किसी तरह की पेंटिंग, पिक्चर जो है वो किसी देवी देवता की अलाउड नहीं है समाज की बिल्डिंग में। That means पूरी तरह से मूर्ति पूजन का खंडन किया जा रहा है, पूरी तरह से बहुएश्वरवाद यानी पोलिथिज्म का खंडन किया जा रहा है। केवल एक ही देवता है, एक ही भगवान है, एक ही ईश्वर है, वो वही ये ब्रह्मांड का रचयिता है और उसी ब्रह्मांड का वही इस ब्रह्मांड को प्रिजर्व करके रख रहा है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, the long term agenda, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लॉन्ग टर्म एजेंडा क्या है ब्रह्मो समाज का?
Long term agenda of Brahmo Samaj to purify Hinduism and to preach monotheism was based on the twin pillar of reason and the Vedas and Upanishad. Monotheism और हिंदुइज्म को प्यूरिफाई करना, यानी कि ब्रह्मो समाज क्या है, एक ब्रह्मो समाज एक अलग धर्म क्रिएट नहीं कर रहा है, क्योंकि बहुत सारे बहुत सारे शुरुआती जो ऑर्थोडॉक्स थे, जो ऐसा नहीं है कि अगर राजा राम मोहन रॉय अपने पॉइंट्स रख रहे थे तो उनके पॉइंट्स को काउंटर करने के लिए ऑर्थोडॉक्स नहीं आ रहे थे। तो जो रूढ़िवादी थे वो राजा राम मोहन रॉय को कह रहे थे कि ये व्यक्ति अपना अलग धर्म बनाने चला है। ऐसा नहीं था। राजा राम मोहन रॉय ने यह बात क्लियर करी कि मैं एक अलग धर्म नहीं चाहता हूं, धर्म ऑलरेडी बहुत सारे हैं, लेकिन जो एग्जिस्टिंग धर्म है और जो ज्यादातर लोग जिस धर्म को मान रहे हैं उसी में ही आप चेंज कर लीजिए, भले ही वो एरिस्टोक्रेसी क्लास जो है वो अपने अपने अकॉर्डिंग अपने भले के लिए चेंज करे, लेकिन आप चेंज लेकर आइए ताकि सोसाइटी में थोड़ा कंफर्ट बने। आप सोच के देखिए, आपके घर की किसी महिला को जबरदस्ती जिंदा जलाया जा रहा हो, कभी आपका शरीर अगर हल्का सा जला होगा तो उस पेन को याद कीजिए और उस पेन को मल्टीप्लाई कर दीजिए पूरे शरीर में जो जलन होती है। सोच के देखिए कितनी भयानक मौत होती है जिंदा जलना। और जब जबरदस्ती चिता पर बिठाकर लाठियों से रोका जाए तो कितनी भयानक मौत, क्या भयानक नजारा रहता होगा, राइट। सो that means ये जो, और उसके अलावा ये तो केवल एक एग्जाम्पल है, सोसाइटी में जो ऊंच नीच, जो दलितों की इतनी बुरी हालत थी, दलित शब्द बाद में यूज हुआ, लेकिन सोसाइटी में जो अछूत वर्ग था, सोसाइटी का जो निम्न शूद्र वर्ग था, उनकी कितनी बुरी हालत थी, इमेजिन आप नहीं कर सकते। भले ही आज भी वही कुरीतियां चालू हैं भारत में और उसको पॉलिटिकली यूज किया जा रहा है, लेकिन जो अनटचेबिलिटी है, छुआछूत है, उसका एक्सटेंट अभी उतना नहीं है भारत में। थोड़ा ठीक हुआ है, थोड़ा सुधरा है, कुछ एक परसेंट सुधरा है, ज्यादा नहीं। लेकिन पहले बहुत ज्यादा बुरी हालत थी, क्योंकि पहले गरीबी भी बहुत थी। अब थोड़ा सा इकोनॉमिक जो है वो अपलिफ्टमेंट भी हुआ है, पहले जितनी बुरी हालत नहीं है। पहले की जब मैं बात कर रहा हूं तो मैं उन्नीसवीं सदी, अठारहवीं सदी, सोलहवीं सदी की बात कर रहा हूं, राइट, मेडाइवल और अर्ली मॉडर्न टाइम्स की। तो इन चीजों के ऊपर विचार करना शुरू कीजिए। जैसा कि मैंने आपको बोला है कि अब आप किस तरह की सोसाइटी अपनी ऑफस्प्रिंग्स के लिए छोड़कर जाना चाहते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप यूथ हैं इस सोसाइटी, इस देश का, इस दुनिया का यूथ है, देश क्यों बोलूं मैं, दुनिया का यूथ है, और आप पे डिपेंड करता है कि आगे आने वाली जो पीढ़ियां हैं वो किस तरह की सोसाइटी में रहेंगी। ठीक है, आगे देखिए, Ram Mohan Roy did not want to establish a new religion, जैसे कि मैंने कहा। Next point, Roy's progressive ideas met with strong opposition from orthodox elements like Raja Radhakant Dev, who organized the Dharma Sabha to counter Brahmo Samaj propaganda. अब मैंने आपका कहा ना कि जो ऑर्थोडॉक्स हैं, जो रूढ़िवादी हैं, जो कट्टर हैं हिंदू, वो भी तो विरोध करेंगे राजा राम मोहन रॉय के इन रेडिकल आइडियाज का। तो वहां से हमें जो एक एग्जाम्पल बनता हुआ दिखता है वो है राजा राधाकांत देव, जिन्होंने ब्रह्मो समाज के विरोध में धर्म सभा नाम का एक ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट किया, जो कि एडवोकेटिक एडवोकेसी करता था किसकी, रूढ़िवाद की। भारत में जो प्रचलित रूढ़िवाद जो प्रथाएं थी उसको उसकी एडवोकेसी करता था। यानी वो कहता था कि सती प्रथा ठीक है, होनी चाहिए, जरूरी है ये, है ना। वो ये कहता था कि ये ठाकुरों की इज्जत है महिलाओं को जला देना। तो बहुत बुरी रीति थी, बहुत अच्छी बात है कि बंद हो गई है, ठीक है। अनइमेजिनेबल पेन, सोच के देखिए किसी व्यक्ति को जिंदा जला देना। आज एक कोशिश कीजिएगा अपने आप को ज्यादा नहीं, एक माचिस की तीली से थोड़ा सा झुलसा कर देखिएगा, एक हल्का सा, बिल्कुल एक सुई की नोक जितना फील कीजिएगा कि जलन कितनी होती है। अगर आप कभी नहीं जले हैं तो, है ना, अगर आप कभी भी आपने जलने का पेन महसूस नहीं किया है, थोड़ा सा ज्यादा ज्यादा मत जला लीजिएगा अपने आप को, ठीक है। लेकिन या थोड़ी सी हीट एंड्योर करने की कोशिश कीजिएगा, ऐसा नहीं कि जल जाए आपकी स्किन, बिल्कुल हल्की सी, या कोई किसी गर्म बर्तन पे बिल्कुल हल्का सा हाथ लगा के देखिएगा, अगर कभी नहीं लगा है तो। अगर लगा है कभी तो आप जानते होंगे दर्द जलने का क्या होता है। अगर नहीं लगा है कभी, अच्छी किस्मत अगर आपकी रही है तो थोड़ा सा आप एक्सपेरिमेंट करके देखिएगा, महसूस कीजिएगा कि दर्द क्या होता है जलने का, और फिर सोचिएगा कि पूरा शरीर जलने पर कितना दर्द होता होगा। नेक्स्ट चीज देखिएगा, the features of Brahmo Samaj क्या क्या है, ठीक है। पहला पॉइंट देखिएगा, it denounced polytheism and idol worshipping, जैसे कि मैंने कहा, ठीक है। अब ये पॉइंट्स मैं अलग से क्यों लिखा रहा हूं, क्योंकि डायरेक्ट सवाल बनता है, डायरेक्ट सवाल बनता है, क्योंकि चार पांच पॉइंट्स आ जाएंगे और उनमें से क्वेश्चन ये बनता है कि बताइए क्या क्या फीचर्स है ब्रह्मो समाज के। ए या बी है, बी सी है, डी ए है, राइट, या वन टू है, या केवल वन है, केवल दो है। इस तरह के सवाल जो होते हैं ये इन तरह के पॉइंट्स पे बनते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है इन चीजों का समझना। सो डिनाउंस्ड पॉलीथीज्म यानी कि बहुईश्वरावाद को, बहुईश्वरावाद का विरोध किया, एंड आइडल वर्शिपिंग यानी मूर्ति पूजन का विरोध किया। बहुत इंपॉर्टेंट है ब्रह्मो समाज, एक ईश्वरावाद और कोई मूर्ति पूजन नहीं होगा। नेक्स्ट चीज, it discarded faith in divine avatar.
एक ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसी भी तरह के अवतार नहीं है। उन्होंने कहा हिंदू धर्म में ये बहुत प्रचलन है कि जो भी एक बड़ी शख्सियत आएगी, social reform करेगी, उसको अवतार बना दिया जाएगा। हो सकता है कि आगे आने वाले पांच सौ सालों में राजा राम मोहन रॉय को भी किसी का अवतार जो है वो घोषित कर दिया जाए। ऐसा हुआ है, इसके एग्जाम्पल्स दूंगा मैं आपको, ठीक है। तो अवतार जो है वो नहीं एग्जिस्ट करते, ये किसने कहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। Incarnations is the word for avatar, divine avatars. Next point देखिएगा, it denied that any scripture could enjoy the status of ultimate authority transcending human reason and conscience. Brahmo Samaj ने क्लियर बात बोली, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, इस पॉइंट पे बेस सवाल बनता है। क्लियर बात बोली कि अगर किसी वेद में ऐसा कोई, अगर किसी भी, not just वेद लेकिन किसी भी धर्म ग्रंथ में, भले ही वो हिंदुइज्म से रिलेटेड हो, जैनिज्म, बुद्धिज्म, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी और चाहे वो पारसी धर्म से रिलेटेड हो, किसी भी धर्म से रिलेटेड कोई भी धर्म ग्रंथ हो, उसमें अगर ऐसी कोई भी बात लिखी है जो कि सोसाइटी के फेवर में नहीं है, उस बात को आप तुरंत मानने से मना कर दें। यानी कि किसी भी धर्म ग्रंथ की सुप्रीम अथॉरिटी नहीं है। यही आप अगर स्टडी करेंगे तो जो इस्लाम के साथ समस्या यहीं पर आई कि जो मौलवी क्लास है इस्लाम की, उसने जो इस्लामिक ग्रंथ है उनका गलत उपयोग किया, उसमें लिखी जो बातें हैं उसको मैनिपुलेट किया अपने हिसाब से और फतवे जारी किए समय समय पर। और मैंने आपको बताया ना एरिस्टोक्रेसी क्लास किस तरह धर्म का इस्तेमाल करती है और धर्म के जो रिप्रेजेंटेशंस हैं वो किसके पास है, प्रीस्टली क्लास के पास है। तो एरिस्टोक्रेसी क्लास किस तरह प्रीस्ट के साथ जुड़कर जनता को बेवकूफ बनाती है। तो यही चीज हमें इस्लाम में भी देखने को मिलेगी, यही चीज हमें हिंदू धर्म में भी देखने को मिलेगी, यही सेम चीज हमें क्रिश्चियनिटी में भी देखने को मिलेगी, यही सेम चीज हमें पारसी धर्म में भी देखने को मिलेगी। हर जगह ये चीज हमें देखने को मिलेगी, हर जगह हो रही है, किसी एक धर्म के लिए स्पेसिफिक नहीं है ये, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, उसी चीज का विरोध कर रहे थे कौन, ये सोशल रिफॉर्मर्स, राजा राम मोहन रॉय और उनके बाद आने वाले सभी रिफॉर्मर ने यही सेम बात बोली है, आज तक यही बात बोली जा रही है। तो मैं चाहता हूं कि आप इस चीज को समझें, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए बात समझना। अगर चलो मान लिया आप अगर इस पॉइंट से एग्री नहीं करते हैं तो एटलीस्ट आपके दिमाग में सवाल तो जाए, सवाल इस पॉइंट पे आप सोचना शुरू करें, जागृति आए, यही बहुत है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, It took no definite stand on the doctrine of karma and transmigration of soul and left it to individual Brahmos to believe either way. कर्म यानी कि जो कर्म का जो चक्र है, जैसा आप बोगे वैसा ही आप काटोगे, जो कर्म का चक्र है प्लस जो पुनर्जन्म का जो साइकिल है, हिंदू धर्म में भी पुनर्जन्म को लेकर ही एक बहुत बड़ी समस्या थी। मैंने आपको बताया था ना कि किस तरह जो मृत व्यक्ति है उसको जलाया जाता था ताकि उसकी जो धुआं है वो किससे जुड़ जाए, वो परमात्मा से जुड़ जाए, और फिर वो बादल के रूप में आएगा और फिर वो बारिश के रूप में बस बरस जाएगा और फिर उस बारिश की वजह से जो नए जीव निकलेंगे उसमें उस व्यक्ति की आत्मा आ गई। तो ये पुनर्जन्म चलता रहेगा। ऐसा जो है वो शुरुआती लेटर वैदिक लोगों ने और वैदिक लोगों ने भी ऐसा ही इस चीज को अज्यूम किया। मतलब जो इंसान के जीवन की जो साइकिल है उन्होंने इस चीज को माना, और ये जो जीवन की साइकिल है ये चलती रहेगी, इसको खत्म करने के लिए कई तरह के यज्ञ आए, राइट। तो पहले यज्ञ थे, फिर लोकल लेवल पर रिचुअल्स होने लगे, फिर छोटे छोटे कर्मकांड होने लगे। आजकल जो है वो सौ डेढ़ सौ दो सौ रुपए में भी जो है वो कराने को तैयार हो जाते हैं, ठीक है। सो केवल ऐसा नहीं है कि केवल हिंदू धर्म में था ये, यही सेम चीज इस्लाम में थोड़ा पुनर् पुनर्जन्म को बिल्कुल नहीं माना गया है, लेकिन इसी तरह की कुछ कुरीतियां जो है वो इस्लाम में भी थी, बौद्ध धर्म में भी, जैन में भी। उन्होंने भी बोला कि ये मोक्ष की प्राप्ति करा देंगे आपको हम। जैन में भी बोला कि आपको जो है वो कैवल्य की प्राप्ति हो जाएगी। क्रिश्चियनिटी में भी साल्वेशन की बात हुई है। तो ये हर धर्म में है, किसी एक धर, एक स्पेसिफिक धर्म की बात नहीं है, ये हर जगह हुई है। ये सोचना पड़ेगा आपको, समझिए इन चीजों को आप। नेक्स्ट चीज देखिएगा, इंटरनेट का जमाना है और not just internet, internet पर तो आप मान सकते हो कि ज्यादातर चीजें, ज्यादातर जो भी चीजें प्रोपगेट हो रही है ना, सवाल करना सीखिए। जो भी आपको अगर कोई चीज ज्यादा पॉपुलर होती हुई दिखे ना तो सवाल कीजिए कि कौन पॉपुलर कर रहा है इसे, क्यों हो रहा है पॉपुलर, ये किसका प्रॉफिट हो रहा है। क्योंकि एक मैंने आपको बोला ना, एक बेसिक आइडिया अपने दिमाग में सेट कीजिए कि अगर कोई भी चीज मास लेवल पर हो रही है ना, बड़े लेवल पर हो रही है, ज्यादा लोगों को इफेक्ट में इफेक्ट डाल रही है, that means वो स्ट्रेटेजी है, वो कोइंसिडेंटल नहीं है, वो स्ट्रेटेजी है। ध्यान रखिए इस चीज को और इस बहलावे में मत रहिए कि वो स्ट्रेटेजी नहीं हो सकती। इस बात को मान लीजिए कि लोग बैठे हैं पीछे, बहुत स्मार्ट हैं, आगे दो सौ दो सौ साल जो है वो कैलकुलेट करके बैठे हुए हैं लोग, इस चीज को मान के चलिए, ठीक है। नेक्स्ट चीज, it criticise the caste system always, ठीक है। अब देखिए इस टॉपिक को मैं धीरे धीरे यही है ना, सोसाइटी के जो कुरीतियां हैं इन्हीं चीजों को हम कई सारे टॉपिक्स में समझेंगे। तो केवल आपको फैक्ट नहीं रटना है। मैंने आपको क्या बोला कि एक फैक्ट रटने वाली मशीन नहीं बनाना चाहता हूं मैं आपको, कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो। एक मैंने आपको बोला ना, एक एडमिनिस्ट्रेटर बनने से पहले आपको एक सिटीजन बनना पड़ेगा, तो वो सिटीजन तक मैं पहले आपको लाना चाहता हूं, फिर उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटर तक हम पहुंचेंगे। तो वो जो फाउंडेशन है उसमें आप एक सिटीजन बनेंगे, फिर हम एक एडमिनिस्ट्रेटर बढ़ने की तरफ जो है वो कदम बढ़ाएंगे अपना, ठीक है। तो आपको धैर्य रखना पड़ेगा, बहुत सारी चीजों से आप अग्री नहीं करते होंगे, धीरे धीरे हम एक कलेक्टिव कॉन्शियसनेस क्रिएट करेंगे, जुड़े रहिए।
नेक्स्ट चीज देखिएगा, Raja Ram Mohan Roy's efforts at social reform. Social reform के लिए क्या क्या काम किया उन्होंने? पहला पॉइंट देखिएगा, he started his anti sati struggle in अठारह सौ अठारह। बहुत important direct fact. Anti sati struggle अठारह सौ अठारह में क्यों शुरू किया? क्योंकि जब उनके बड़े भ्राता की मृत्यु हुई और उन्होंने देखा कि उन्हीं के घर में सती प्रथा की जा रही है, उन्हीं की भाभी को जलाने के लिए लिया लेके जाया जा रहा है, तो उन्होंने कड़ा विरोध किया, बहुत विरोध किया। उनके घर से उनको निकाल दिया गया। उनकी माता ने सोशली उनको, उनके आइडियोलॉजीज को जो है वो कंडेम किया। उनके पिताजी से उनका कई समय तक झगड़ा रहा। इनफैक्ट शुरुआती सालों में जब बिल्कुल ही छोटे थे और जब उन्होंने मोनोथिज्म पर लिखना शुरू किया, यानी एक ईश्वरवाद पर लिखना शुरू किया और पॉलीथिज्म को डिनाउंस करना शुरू किया, तो उनके पिताजी ने उन्हें घर से बाहर निकाल दिया था इनिशियली। कई साल वो घर से बाहर रहे बचपन में, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि सोसाइटी के केवल सोसाइटी से लड़े, वो अपने खुद के परिवार से उनकी जंग थी। और अठारह सौ अठारह में उन्होंने एंटी सती स्ट्रगल जो है वो शुरू किया। And he cited sacred text to prove his contention that no religion sanctioned the burning alive of windows, sorry not windows but widows, besides appealing to humanity, reason and compassion. यहां पर उन्होंने क्लियर बात बोली कि किसी भी ग्रंथ में, वेद में कहीं पर भी नहीं लिखा है, इनफैक्ट नहीं लिखा है कहीं पर भी कि विधवा को सती किया जाए, कहीं नहीं लिखा है। अगर कहीं पर हमें ये इवेंट्स होते हुए दिखे हैं तो जहां से ये शुरुआत हुई है वहां पर महिलाओं ने स्व इच्छा से अपने देह को अंत किया है, स्व इच्छा से अपने देह को अग्नि दी है उन्होंने, अपनी इच्छा से। उसके बाद वो सोशल ट्रेंड बन गया, समझ रहे हैं आप? उसके बाद वो सोशल ट्रेंड बना है, शुरुआत जो है वो स्वेच्छा से हुई, यानी खुद की इच्छा से, राइट, सेल्फ कंसेंट से, स्वेच्छा। नेक्स्ट चीज देखिएगा, He also visited the cremation grounds, organized vigilant groups and filed counter petitions to the government during his struggle, uh, his struggle and uh, struggle of anti-sati, right? His efforts were rewarded by the government regulation in eighteen twenty-nine, which declared the practice of sati a crime. अपनी पूरी टीम बनाई उन्होंने, जो उनकी आत्मीय सभा थी, बाद में जो ब्रह्म समाज के नाम से जानी गई, उनको काम पे लगाया कि गांव-गांव की खबर रखो, जहां पर सती की जा रही है तुरंत वहां पर पहुंचो और सती करने से रोको लोगों को, ठीक है। कई जगहों पर उनके साथियों को पीटा भी गया, मारा भी गया, ठीक है। कई जगहों पर उनको सोशल जो है वो क्रिटिसिज्म भी सहना पड़ा। फिर उसके बाद कई बार उन्होंने पुलिस का सहारा लिया, सरकार का सहारा लिया कि सती हो रही है वहां पर जाके रुकवाइए। फाइनली अंग्रेजी सरकार को लिख लिख कर पिटीशंस डाल डाल के फाइनली अठारह सौ उनतीस में सती के खिलाफ कानून बनाने में कामयाब रहे। तुरंत आप मुझे कमेंट में बताएंगे कि किस वाइसरॉय ने वो कानून सैंक्शन किया है भारत में, ठीक है। तुरंत उस वाइसरॉय का नाम लिखेंगे।
अब यह कानून बन गया, that means अब ऑफिशियली जो है वो जगह जगह जाकर पुलिस को ले जाकर जो है वो सती प्रथा को रुकवाया जा सकता था। और यही किया किसने? राजा राम मोहन रॉय ने। नेक्स्ट चीज देखिएगा, ये तो है राजा राम मोहन रॉय के कुछ सोशल रिफॉर्म्स सती को लेकर। उसके अलावा महिलाओं की जर्नल, महिलाओं के लिए not just सती को लेकर कंसर्न थे वो, लेकिन उसके अलावा महिलाओं की जो जनरल पोजीशन है सोसाइटी में, जो कि लेटर वैदिक काल से गिरती आ रही है लगातार, कहां पर कहां तक पहुंच गए हम? हम उन्नीसवीं शताब्दी के शुरुआती दशक में हैं, शुरुआती कुछ दशकों में है, राइट। यहां तक, और पिछले कितने साल हो गए, लगभग दो हज़ार सालों से गिरे ही जा रही है सिचुएशन, बिगड़ती ही जा रही है। वो सुधारनी जो है वो राजा राम मोहन रॉय ने शुरू करी। तो जो चीज दो हज़ार सालों से भारत में सेट है उसको हटाने में लगभग कुछ सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ साल तो लगेंगे ही। तो राजा राम मोहन रॉय ने शुरुआत कर दी, उसके बाद जो है वो बढ़ ही रहा है, अभी कर्व नीचे नहीं गया है। बहुत अच्छी बात है कि सोशल लिबर्टीज महिलाओं के लिए बढ़ रही हैं, बहुत जरूरी है। महिलाओं को एक ऑब्जेक्ट की जगह महिलाओं को एक इंसान की तरह ट्रीट करना, एक व्यक्ति की तरह ट्रीट करना बहुत आवश्यक है। नॉट आवश्यक है लेकिन कॉमन सेंस है, करना ही चाहिए, ऑब्वियस चीज है। नहीं कर रहे हैं आप तो आप मनुष्य नहीं है, राइट। नेक्स्ट चीज देखिएगा, Roy attacked polygamy and the and the degraded state of widows and demanded the right of inheritance and property for women. Bengal का एक किस्सा मैं आपको बताता हूं, नॉट किस्सा लेकिन एक एग्जाम्पल है बंगाल का, कि एक ब्राह्मण व्यक्ति जो कि अस्सी साल की उम्र का है, उसकी दो सौ वाइफ है, दो सौ वाइफ्स, और उसकी जो सबसे यंग वाइफ है वो केवल आठ साल की है। इसका मतलब ये कि जो शादियां हैं वो की जाती थी केवल एक सोशल बार्गेन के रूप में, राइट। यानी कि वो अस्सी साल का व्यक्ति हो सकता है कि अपनी वो सबसे न्यूएस्ट जो वाइफ है आठ साल की उम्र की, उससे मिले भी ना, उसको देखे भी ना कभी भी, मर जाए वो उतने में तो, और जब वो मर जाए तो उस आठ दस साल की लड़की को सती होना पड़े। तो ये बहुत छोटी उम्र में महिलाओं की शादी कर देना, ये भी क्यों बना है, राइट, ये भी क्यों बना है? छोटी उम्र में महिलाओं की शादी क्यों की जाती है? क्योंकि किसी के घर में महिला पैदा हो जाना उस व्यक्ति के लिए जो है वो आज भी, आप आज भी ये सोच के देखिए, लोग यही मान के चले हुए हैं कि अगर किसी के घर में महिला पैदा हो गई तो उसके लिए, किसी के घर में लड़की पैदा हो गई तो उसके लिए वो अभिशाप है।
आज भी ये चीज चली आ रही है और बहुत अफसोस है मुझे इस बात का कि बहुत प्राउडली लोग आज भी बोलते हैं, और इनफैक्ट ये लोगों के दिमाग में इतना डीप कोडेड है। मैं ज्यादा दूर नहीं जाने की बात करूंगा, आप अपने अंदर, अपने परिवार, अपने आस पड़ोस में देखने की कोशिश कीजिए कि क्या ये चीज हो रही है या नहीं। आपको डेफिनेटली महसूस होगा कि हो सकता है कि आप ही के अंदर ये कहीं डीप रूटेड फीलिंग हो, क्योंकि सोशल प्रोग्रामिंग, हमारा दिमाग जो है वो एक कंप्यूटर है और इसे प्रोग्राम किया जा सकता है, और सोसाइटी की जो प्रोग्रामिंग है वो बचपन से बैठती है हमारे दिमाग में। तो आपका जो इमीडिएट सोशल बैकग्राउंड होगा ना, जो आपके परिवार है, जो आपकी सोसाइटी है, उनकी जो कलेक्टिव सोच है उसका आपके सोचने पर असर है। उसी कलेक्टिव सोच के पैराडिम में, उसी कलेक्टिव सोच के दायरे में रहकर आप आपने अभी तक अपने जिंदगी के फैसले लिए हैं। ध्यान से सोचिए इस बात को, और उस चीज का असर आपके सोचने पर पड़ रहा है लगातार। तो महिलाओं के लिए इनहेरिटेंस, यानी कि अपने माता पिता की भूमि पर महिला का भी हक हो, इसके लिए जो है वो एडवोकेसी करी किसने? राजा राम मोहन रॉय ने। और पोलीगैमी यानी बहु पत्नीवाद, यानी एक एक व्यक्ति की बहुत सारी पत्नियां हो, इस चीज के खिलाफ जो उन्होंने आवाज उठाई। He supported David Hare's effort to found the Hindu College in अठारह सौ सत्रह। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डेविड हेयर जो है वो एक क्लॉक घड़ी बनाने का काम था उसका, लेकिन भारत में आकर उसने सारा अठारह सौ में भारत में आया, घड़ी बनाना उसका काम था, पेशा था। ऐसा नहीं है खुद भी घड़ी बनाता था और पूरा बड़ा ऑर्गेनाइजेशन भी था उसका, घड़ी बनाते थे वो लोग। लेकिन भारत में मॉडर्न एजुकेशन को फैलाना जो है उसने अपनी प्राइमरी अप्रोच रखी, और भारत में मॉडर्न एजुकेशन डेविड हेयर जो है वो एस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे थे, और उसको प्रमोट किया किसने? राजा राम मोहन रॉय ने। और हिंदू कॉलेज खुला अठारह सौ सत्रह में बंगाल के रीजन में। वाइल रॉयज इंग्लिश, और रॉय ने अपना इंग्लिश स्कूल भी खोला जिसमें मैकेनिक्स और वॉल्टेयर की फिलॉसफी पढ़ाई जाती थी। वॉल्टेयर एक फ्रेंच फिलोसफर है, लिबर्टी का, फ्रेटर्निटी का, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है वो करी राजा राम मोहन रॉय ने। उसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, he also helped enrich the Bengali language by compiling a Bengali grammar book and evolving a modern elegant prose style. Bengali में ग्रामर लिखने का श्रेय जो है वो किसे गया है? राजा राम मोहन रॉय को। और एक नया जो है वो कविता लिखने का जो है वो ट्रेंड लाया कौन? राजा राम मोहन रॉय। तो बंगाली को पॉपुलराइज किया। इससे पहले जो है वो संस्कृत पॉपुलर थी, अब बंगाली को पॉपुलराइज करने की कोशिश करी है। संस्कृत को किसने पॉपुलराइज किया था? अंग्रेजी सरकार ने। मैं आपको अलग से एक टॉपिक बताऊंगा, वॉरेन हेस्टिंग्स और जो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल बना है, विलियम जोन्स, इन सारे लोगों से मैं आपका परिचय करवाऊंगा। नेक्स्ट चीज देखिएगा, Raja Ram Mohan Roy was a gifted linguist. Linguist यानी भाषा का जो विशेषज्ञ होता है उसे लिंग्विस्ट कहा जाता है। He knew more than a dozen languages including Sanskrit, Persian, Arabic, English, French, Latin, Greek and Hebrew. एक दर्जन से ज्यादा भाषाएं जानते थे। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। As a bold supporter of freedom of press, freedom of press के सपोर्टर, या आप कह सकते हैं कि भारत में भारतीय भाषा में लिखने वाला पहला व्यक्ति राजा राम मोहन रॉय को कहा जा सकता है, या भारत में प्रेस का जो फादर है उसे भी राजा राम मोहन रॉय को कहा जा सकता है। इनफैक्ट ये जितनी भी एक्टिविटीज है ना जो कि बाद में नेशनलिस्ट एजेंडा को प्रोपगेट करने के लिए काम आई, चाहे वो प्रेस हो, सोशल रिफॉर्म्स हो, महिलाओं की सिचुएशन हो, ठीक है, और सोसाइटी का जो बैकवर्ड क्लास है उनकी अपलिफ्टमेंट हो, ये सब सभी पॉइंट्स को पहली बार मुख्य धारा में लेकर कौन आए? राजा राम मोहन रॉय। इसी चीज को आप दूसरी तरह डॉक्यूमेंट कर सकते हैं कि लोगों की नजर में पहली बार कौन आए ये काम करते हुए? राजा राम मोहन रॉय। क्यों? क्योंकि उनके रिलेशंस अंग्रेजों से बेटर थे। तो दोनों साइड जो है वो आर्ग्यूमेंट्स अवेलेबल हैं, आप मत परेशान होइए, मैं आपको दोनों चीजें सिखाऊंगा, ठीक है। अब आगे देखते हैं। जैसे कि मैंने आपको बोला कि उन्होंने he was the pioneer in Indian journalism, ये पॉइंट फिर से पढ़ते हैं। As a bold supporter of freedom of press and as a pioneer in Indian journalism. Pioneer का मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जो किसी पर्टिकुलर काम को पहली बार करना शुरू करता है या किसी पर्टिकुलर आइडिया को पहली बार प्रैक्टिस करता है या एक्सरसाइज करता है, राइट, उसको पायनियर कहला कहते हैं। So pioneer in Indian journalism यानी भारतीय जर्नलिज्म को पहली बार जो है वो प्रैक्टिस किया किसने? राजा राम मोहन रॉय ने। Roy brought out journals in Bengali, Hindi, English, Persian and educate and inform the public and represent their grievances before the government. अब गवर्नमेंट, सरकार क्या कर रही है, वो जो आम जनता है उस तक खबर पहुंच रही है तो बहुत दूर और बहुत ज्यादा चेंज हो जा रही है वो खबर, मिस इन्फॉर्म हो जा रहे हैं जो जनता है, जनता की जो ग्रीवियंसेस है वो सरकार तक नहीं पहुंच पा रही। तो जो मीडिया है उसका काम क्या होता है? मीडिया का काम होता है सरकार की पॉलिसीज का जनता तक खबर पहुंचाना और जनता की ग्रीवियंसेस का सरकार को बताना, यह काम होता है मीडिया का। और मीडिया को फिर पॉलिटिकल इस्तेमाल किया जाता है, वो सभी हम समझते ही हैं। नेक्स्ट चीज देखिएगा, अब इसके एग्जाम्पल्स क्या हैं। In eighteen twenty one started Brahmanical magazine in English, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अठारह सौ इक्कीस में Brahmanical magazine in English and Mirat ul Akhbar, a Persian newspaper in अठारह सौ बाईस। अठारह सौ बाईस में मिरात उल अखबार नाम का एक पर्शियन जो है वो उन्होंने अखबार निकाला। उसके बाद स्टार्टेड संवाद कौमुदी, एक बंगाली साप्ताहिक पत्रिका यानी वीकली, अठारह सौ इक्कीस में संवाद कौमुदी उन्होंने शुरू करी। तो ये एग्जाम्पल्स आ गए हमारे, फैक्ट्स आ गए डायरेक्ट, सीधे सीधे सवाल है, ठीक है। तो मैंने आपको बोला ना, कॉन्सेप्ट भी आपके क्रिएट करता जाऊंगा और सारे राजा राम मोहन रॉय के बारे में हम इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी इकट्ठा करते जा रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, ये तो बात रही उनकी जर्नलिज्म के लिए क्या काम किया उन्होंने, सोशल के लिए सोशल रिफॉर्म्स क्या क्या लाए वो। अब देखते हैं पॉलिटिकल एक्टिविटीज में क्या क्या किया उन्होंने, ठीक है। So as a political activist Roy condemned oppressive practices of Bengali zamindar and demanded fixation of minimum rents. अब ये उन्होंने कहां से किया, किस माध्यम से किया? तो उनकी जो पत्रिकाएं थी उस माध्यम से उन्होंने क्रिटिसाइज किया जमींदारों को, और जो जमींदारों द्वारा जो परमानेंट सेटलमेंट है, परमानेंट सेटलमेंट क्या है, स्थायी बंदोबस्त, उसको मैं आने वाले सेशन में पूरा एक्सप्लेन करूंगा आपको परमानेंट सेटलमेंट क्या है। लेकिन परमानेंट सेटलमेंट का मिसयूज बंगाली जमींदार जिस तरह कर रहे थे, उसकी वजह से जो किसान है उसका जो हनन हो रहा था, तो किसानों की अपलिफ्टमेंट के लिए बंगाली जमींदारों को क्रिटिसाइज किया अपनी पत्रिकाओं के माध्यम से। किसने? राजा राम मोहन रॉय ने। उसके बाद he also demanded abolition of taxes on tax free lands. जो टैक्स फ्री लैंड्स है, ऐसे लैंड्स जिनमें टैक्स नहीं लगना चाहिए, उस पर भी टैक्स टैक्स लिया जा रहा है। He called for a reduction of export duties on Indian goods, uh, goods abroad and abolition of the East Indian Company's trading rights. He demanded the Indianization of superior services and separation of executive from judiciary. He demanded judicial equality between Indians and Europeans and the trial and that trial be held by jury. ठीक है, तो ये सारे जो है वो पॉलिटिकल रिफॉर्म्स वो चाहते थे। क्या क्या? जुडिशियल इक्वालिटी, यानी कि यूरोपीय और भारतीयों को एक तरीके से एक तरह से जो है वो उनके लिए जुडिशियल इक्वालिटी हो, दोनों को सेम तरीके से जो कानूनी कार्रवाई है वो हो दोनों के ऊपर, राइट। उसके अलावा इंडियनाइजेशन हो सुपीरियर सर्विस का, जो ऊंचे ओहदे हैं सरकार में वहां पर भारतीयों को बिठाया जाए, ठीक है। जो एक्सपोर्ट ड्यूटी है, यानी कि भारत से जो तैयार सामान बाहर जा रहा है उस पे जो ड्यूटी ले रही है अंग्रेज सरकार वो कम ले, तभी तो भारतीय जो व्यापारी हैं वो एक्सपोर्ट कर सकेंगे। सो that means यही सारी डिमांड्स जो कि ये मैं आपको क्यों एनलिस्ट करी है हमने, इनको जानना क्यों जरूरी है। हो सकता है कि एग्जामिनेशन में ये पॉइंट पूछे ना जाए, लेकिन हमें इनको जानना क्यों जरूरी है, क्योंकि आगे आने वाले जितने भी पॉलिटिकल रिफॉर्मर रहे उनकी डिमांड्स भी राजा राम मोहन रॉय द्वारा उठाई गई डिमांड्स पर ही बेस्ड थी। यानी कि इस तरह पुट किया जा सकता है कि राजा राम मोहन रॉय ने ही भविष्य में आने वाले जितने भी पॉलिटिकल रिफॉर्मर्स हैं उनके लिए एक ब्लूप्रिंट तैयार करके दिया कि आपको क्या क्या डिमांड्स रखनी है अंग्रेजों के आगे, ठीक है। तो वो डिमांड हो चाहे जुडिशियल इक्वालिटी की, इंडियनाइजेशन की, जो सोशल सर्विस, जो सिविल सर्विसेज है उसमें भारतीयकरण हो, भारतीय जो है वो अपॉइंट किए जाए। उसके अलावा भारत से जो तैयार गुड है, जो भारत से जो तैयार सामान है वो एक्सपोर्ट हो कम दरों पे, राइट, ताकि भारतीय व्यापारियों की हालात सुधरे।
इन सारी चीजों पर जोर डाला राजा राम मोहन रॉय ने। तो हमें ये चीजें समझनी है। दो दो फायदे होंगे इन चीजों को समझने से। पहला तो ये कि उस उस समय की पॉलिटिकल सिचुएशंस क्या थी, पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स क्या थी, हमें यहां से ये पता चल गई। और दूसरी चीज, जो आने वाले जो पॉलिटिकल रिफॉर्मर्स हैं राजा राम मोहन रॉय के बाद, यानी उन्नीसवीं सदी के पूर्वार्ध में, यानी कि अठारह सौ अट्ठावन के बाद के जो रिफॉर्मर्स हैं, उन्होंने जो पॉलिटिकल डिमांड्स उठाई वो किस तरह राजा राम मोहन रॉय द्वारा उठाई गई पॉलिटिकल डिमांड से इफेक्टेड है, क्योंकि the pioneer in this field was Raja Ram Mohan Roy. ध्यान रखनी है हमें छोटी छोटी चीजें, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, राजा राम मोहन रॉय को इंटरनेशनलिस्ट कहा गया, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Raja Ram Mohan Roy was in fact an internationalist with a vision beyond his time. He stood for cooperation of thought and activity and brotherhood among nations. Raja Ram Mohan Roy क्या था? एक एक इंटरनेशनलिस्ट था। क्या मतलब है इस चीज का? कि उनका एक बिल्कुल बेसिक मानना था, जैसा कि मैंने आपको कहा कि we are not a citizen of a city, of a state, of a country, but we are citizen of this world. हम इस धरती के निवासी हैं। That means धरती पर होने वाली जितनी भी घटनाएं हैं उनका असर हम पर पड़ रहा है। वही सेम बात राजा राम मोहन रॉय ने बोली कि अगर यूरोप में कहीं पर कोई सोशल जस्टिस मिला किसी सोसाइटी को तो वो बहुत बेहतरीन चीज है, उस चीज को भारत में सेलिब्रेट किया जाना चाहिए। क्यों किया जाना चाहिए? ताकि वो एक मैसेज है वो भारतीयों तक पहुंचेगा। जो सेलिब्रेशन अगर राजा राम मोहन रॉय एक डिनर के तौर पर कर रहे हैं, अगर यूरोप में कोई घटना घटी उस चीज का, तो उसका असर भारतीयों पर पड़ेगा। क्यों? क्योंकि भारतीयों में भी डिस्कशन बढ़ेगा ना। सबसे पहला पॉइंट क्या है? सबसे पहले तो इन्हीं सब इन सब आइडियाज पे डिस्कशन आए, डिस्कशन शुरू हो, लोग जानना शुरू करें। तभी मेरा मैं इन फाउंडेशन बैचेस के माध्यम से क्या चाहता हूं कि यूपीएससी में जो सवाल आएंगे या आज किसी भी एग्जामिनेशन में जो सवाल आ रहे हैं उसमें जो क्या पूछना चाह रहा है एग्जामिनर, उसका फाउंडेशन क्रिएट हो, वो चर्चा शुरू हो। सबसे पहले हमारे बीच में आप आप खुद से वो चर्चा करें, राइट, खुद के आगे सा, सारे तथ्यों को रखें, तो वो फाउंडेशनल बेसिक जो है वो मैं तैयार करने की कोशिश कर रहा हूं आपकी। तो जैसे कि मैं हमेशा से बोलता हूं, पिछले सेशंस देखते रहिए लगातार। आगे बढ़ते हैं। इंटरनेशनलिस्ट कहा गया, Raja Ram Mohan Roy was an internationalist with a vision beyond his time. अपने समय से आगे की सोचते थे वो। He stood for cooperation of thought and activity of brotherhood among nations. जो आस पड़ोस के देश हैं उनमें ब्रदरहुड होना चाहिए, इनफैक्ट सभी देशों में ब्रदरहुड होना चाहिए। His understanding of universal character of principle of liberty, equality and justice indicated that he well understood the significance of the modern age. Modern age किस समय को कहा गया?
मॉडर्न एज कहा जाएगा एक ऐसे समय को जब लोगों ने फ्यूडलिज्म की बंदिशें, सामंतवाद की बंदिशों से बाहर निकलकर लिबर्टी, फ्रेटर्निटी, इक्वालिटी को अपनाया। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। He supported the revolutions of Naples and Spanish America and condemned the oppression of Ireland by absentee English landlordism and threatened emigration from the empire if the reform bill was not passed. अब ये रेवोल्यूशन इन नेपल्स क्या है, स्पेनिश अमेरिका में जो रेवोल्यूशन है ये क्या है, उसके अलावा जो आयरिश में एब्सेंटी लैंडलॉर्डिज्म है ये क्या है, ये सारी चीज़ें आपको जो मैं वर्ल्ड हिस्ट्री कराऊंगा उसमें समझाऊंगा डिटेल में। ठीक है, लेकिन आप ये मान सकते हैं कि यूरोप में या अमेरिका में होने वाली घटनाओं को भारत में विरोध करना शुरू किया। That means एक ग्लोबल पर्सपेक्टिव जो है वो जनरेट करने की कोशिश करी किसने, राजा राम मोहन रॉय ने। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, रॉय के अब जो सबॉर्डिनेट्स, उनके सपोर्टर्स और उनके सक्सेसर्स जो है वो क्या क्या हैं। Roy had David Hare, Alexander Duff, Debendranath Tagore, P K Tagore, Chandrashekhar Dev, Tarachand Chakraborty as his associates. ये सब उनके साथ काम करने वाले व्यक्ति थे। ठीक है, अब हम देखते हैं सक्सेसर्स कि ब्रह्मो समाज में राजा राम मोहन रॉय के बाद किन व्यक्तियों ने काम किया, वो समझने की कोशिश करते हैं हम। तो सबसे पहले आप नाम देख पा रहे हैं देवेंद्र नाथ टैगोर एंड ब्रह्मो समाज। आइए समझें। सो महर्षि देवेंद्र नाथ टैगोर जो पिता है किसके, रविंद्रनाथ टैगोर के, फादर ऑफ रविंद्रनाथ टैगोर, याद रखेंगे, and a product of the best in traditional Indian learning and Western thought, joined the Samaj in eighteen forty two. Brahmo Samaj को ज्वाइन किया अठारह सौ बयालीस में। टैगोर हेडेड the तत्व बोधिनी सभा। ये टैगोर के बारे में, कौन, रविंद्रनाथ नहीं, देवेंद्रनाथ टैगोर के बारे में डायरेक्ट फैक्ट्स हैं। यहां पर हमें डायरेक्ट फैक्ट्स इकट्ठा करने हैं, कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा चुका हूं, क्योंकि जो कि जो आइडियोलॉजीज ब्रह्मो समाज की होनी चाहिए, जो सेट करके गए हैं राजा राम मोहन रॉय, उन्हीं आइडियोलॉजीज पर काम किया इनके सक्सेसर्स ने। तो आइडियोलॉजीज हम एस्टेब्लिश कर चुके हैं, क्या चाहते थे राजा राम मोहन रॉय के बारे में, काफी सारे पॉइंट्स हमने एस्टेब्लिश किए, काफी सारे फैक्ट्स और काफी सारे कॉन्सेप्ट्स को समझा। अब हमें देवेंद्रनाथ टैगोर से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स को इकट्ठा करना है। ज्यादा हम डीप में नहीं जाएंगे, डीप मैंने बोला ना केवल फाउंडेशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं हम, डीप वाले टॉपिक्स आगे आएंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा। सो तत्व बोधिनी सभा जिसको फाउंड किया गया अठारह सौ उनतालीस में, किसने, देवेंद्रनाथ टैगोर ने, which along with its organ, यानी तत्व बोधिनी सभा जो है वो क्या प्रकाशित करती थी, सो तत्व बोधिनी पत्रिका इन बंगाली। तो यहां पर आपको यह समझना है, कॉन्सेप्ट ये है कि एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी एक ऑर्गन, ऑर्गेनाइजेशन का एक ऑर्गन हुआ करता था, यानी ऑर्गेनाइजेशन की एक पब्लिक एक एक पब्लिकेशन हुआ करता था उनका, एक उनकी पत्रिका हो सकती है, न्यूज़पेपर हो सकता है, जर्नल हो सकता है, वो पैम्फलेट बांट सकते हैं। तो जो तत्वबोधिनी सभा है वो तत्वबोधिनी पत्रिका का प्रकाशन करती थी बंगाली भाषा में। और तत्वबोधिनी सभा के जो प्रमुख थे, जो हेड थे, वो कौन थे? महर्षि देवेंद्रनाथ टैगोर, राइट। और उन्होंने तत्वबोधिनी सभा को एस्टेब्लिश किया था अठारह सौ उनतालीस में, जो बाद में मर्ज हो गई किसमें? ब्रह्मो समाज में, ठीक है। और ब्रह्मो समाज के अलावा और कौन कौन से, और ब्रह्मो समाज में तत्वबोधिनी सभा के अलावा और कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशंस मर्ज हुए? तो देखिएगा, the Brahmo Samaj came to include prominent followers of Ram Mohan, the Derozian, Henry Vivian Derozio और उनके जो यंग बंगाल यंग बंगालीज जो हैं, या ठीक है, आगे आने वाले सेशन में आपको मैं कराऊंगा क्या है ये। So Derozio and independent thinker such as Ishwar Chandra Vidyasagar, Ashwini Kumar Dutta, इन सब ने जो है वो ब्रह्मो समाज से प्रेरणा ली। नेक्स्ट चीज देखिएगा, Tagore worked on two fronts within Hinduism. The Brahmo Samaj was a reformist movement. Outside it resolutely opposed the Christian missionaries for their criticism of Hinduism and their attempts of conversion. अब यहां पर ब्रह्मो समाज के बारे में पॉइंट आपको क्लियर रखना है अपने दिमाग में कि ब्रह्मो समाज हिंदू धर्म को बदलना नहीं चाहता था, आ, मतलब एक नया धर्म नहीं क्रिएट करना चाहता था, वो हिंदू धर्म में रिफॉर्म, हिंदू धर्म में पॉजिटिव जो है वो बदलाव, कंस्ट्रक्टिव चेंजेस लाना चाहता था हिंदू धर्म में, ठीक है। और उसके साथ साथ ही वो जो क्रिश्चियनिटी या जो क्रिश्चियन मिशनरीज हैं, जो क्रिश्चियन धर्म प्रचारक हैं, वो हिंदू धर्म को जो बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो हिंदू धर्म को डिफेंड भी करना है उसे, ठीक है। वही काम राजा राम मोहन रॉय ने भी किया। राजा राम मोहन रॉय ने जहां पर हिंदू धर्म को क्रिटिसाइज किया, वहां पर राजा राम मोहन रॉय ने हिंदू धर्म के पॉजिटिव एस्पेक्ट्स को भी धूमधाम से लोगों के सामने रखा। उन्होंने एक गोल्डन जो है वो पीरियड या गोल्डन एज जो है उन्होंने भी दिखाई कि एक ऐसा समय था जब हमारा हिंदू धर्म जो है वो एक बहुत ज्यादा जो है वो पवित्र तरीके से काम करता था। हमें वो ग्लोरी वापस अटेन करनी है। सो ऐसा नहीं है कि वो केवल हिंदू धर्म को क्रिटिसाइज कर रहे थे, वो हिंदू धर्म को ग्लोरीफाई भी कर रहे थे। और हिंदू धर्म को क्रिश्चियनिटी के खिलाफ डिफेंड करने का काम राजा राम मोहन रॉय ने भी किया और फिर उसके बाद देवेंद्रनाथ टैगोर ने भी, ठीक है। ध्यान रखेंगे हम इस पॉइंट को। The revitalized Samaj supported widow remarriage, women's education, abolition of polygamy, improvement in rights, conditions and temperance. ठीक है, तो समाज में महिलाओं की सिचुएशन ठीक की जाए, महिलाओं को एजुकेशन प्रोवाइड की जाए, उसके अलावा बहुपतिवाद बहुपत्नीवाद जो है वो खत्म किया जाए। उसके अलावा जो राइट्स हैं, राइट राइट का मतलब होता है जो कृषक हैं, बिल्कुल निम्न लेवल के जो कृषक हैं, उनकी सिचुएशन जो है वो सुधारी जाए, ठीक है। देवेंद्रनाथ टैगोर को सक्सीड किया केशव चंद्र सेन ने अब हम देखते हैं केशव चंद्र चंद्र सेन और ब्रह्मो समाज का क्या रिलेशन रहा। The Brahmo Samaj experienced another phase of energy when Keshav Chandra Sen was made the Acharya by Debendranath Tagore soon after the former joined the Samaj in eighteen fifty-eight. अठारह सौ अट्ठावन के बाद केशव चंद्र सेन को ब्रह्मो समाज का आचार्य घोषित किया गया, किसके द्वारा? देवेंद्रनाथ टैगोर। उससे पहले कौन आचार्य था केशव चंद्र सेन से? तो केशव चंद्र सेन से पहले आचार्य देवेंद्रनाथ टैगोर खुद थे। उसके बाद देखिएगा, अब केशव चंद्र सेन जो है वो एक नई एनर्जी किस तरह लेकर आए कि जो ब्रह्मो समाज है वो केवल बंगाल तक ही सीमित था। क्यों? क्योंकि ब्रह्मो समाज और उसके जितने भी उसके ऑर्गन्स थे ब्रह्मो समाज के और जितने भी उसके पार्टिसिपेंट थे वो सब बंगाल क्षेत्र के रहने वाले थे। लेकिन केशव चंद्र सेन चाहते थे कि ये पैन इंडिया में फैले, भारत के, भारतीय उपमहाद्वीप के अन्य जितने भी मुख्य पॉलिटिकल हॉटस्पॉट्स हैं, भले ही वो दिल्ली हो, बम्बई हो, मद्रास हो, लाहौर हो, ठीक है, लखनऊ हो, इलाहाबाद हो, हर जगह ये ब्रह्मो समाज की जो है वो ब्रांच खुलनी चाहिए और हमें पैन इंडिया लेवल पर फैलना है। ये बात अच्छी नहीं लगी किसे? देवेंद्रनाथ टैगोर को। ठीक है, तो यहां पर कॉन्फ्लिक्ट आया किसके बीच में? देवेंद्रनाथ टैगोर और केशव चंद्र सेन के बीच में, जिससे ब्रह्मो समाज के दो टुकड़े हो गए। आइए हम देखते हैं कैसे हुआ। देखिएगा दूसरा point, Keshab was instrumental in popularising the movement and branches of Samaj were opened outside Bengal in United Province, जो कि प्रेजेंटली उत्तर प्रदेश है, उसके अलावा Punjab, Bombay, Madras and other towns. यानी जितने भी इंपॉर्टेंट हॉटस्पॉट्स है ना पॉलिटिकल भारत के, जहां पर जो है वो पॉलिटिकल हॉटस्पॉट्स कौन सी जगह है, कनेक्ट करना है आपको। पॉलिटिकल हॉटस्पॉट वही जगह होगी जहां पर अंग्रेजी माध्यम में एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही होगी। और अंग्रेजों ने, अंग्रेज अगर अंग्रेजी माध्यम में एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं तो उन्होंने ऐसी जगह को ही चूज किया होगा जो कि किसी तरीके का एक सोशियो इकोनॉमिक सेंटर रहा होगा। तो यानी कि भारत के जितने भी सल्तनत काल से या उससे भी पुराने समय से जो पुराने ट्रेडिंग शहर रहे हैं, उन्हीं पे ही अंग्रेजों ने अपनी फैक्ट्रियां, व्यापारिक कोठियां भी वहीं पर एस्टेब्लिश करी और उन्हीं को ही धीरे धीरे उन्होंने वेस्टर्न तर्ज पर मॉडर्नाइज करना शुरू किया। उसके अलावा अन्य नए शहर तो बनाए ही, लेकिन जो पुराने ऑलरेडी बसे हुए शहर हैं उन शहरों को अंग्रेजों ने अपने तर्ज पर मॉडर्नाइज किया। ठीक है, तो वहां पर ब्रह्मो समाज की ब्रांचेस जो है वो खोलनी शुरू करी किसने? केशव चंद्र सेन ने। Next point, Debendranath did not like some of Sen's ideas which he found too radical and as too radical, यानी बहुत ज्यादा जो है वो रेडिकल माना, जैसे कि cosmopolitan cosmopolitanization of Samaj meetings. Cosmopolitanization का मतलब यह है कि एक मीटिंग में ज्यादा शहर के, ज्यादा मान लीजिए कि अगर बंगाल में मीटिंग हो रही है तो उस मीटिंग में मद्रास के लोग भी आ रहे हैं, उस मीटिंग में बंबई के लोग भी आ रहे हैं, उस मीटिंग में अवध, उस मीटिंग में लखनऊ, उस मीटिंग में इलाहाबाद के लोग आ रहे हैं, दिल्ली के लोग आ रहे हैं। सो that means जो पहले ब्रह्मो समाज की मीटिंग केवल बंगाली लोगों द्वारा डोमिनेटेड हुआ करती थी, अब अलग अलग जगह के लोग जो हैं वो आके उस मीटिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ठीक है, तो अलग अलग मत आ रहे हैं, तो यहां पर जो है वो रेडिकलिज्म बढ़ रहा है और कंट्रोल जो है वो किसके हाथ से छूटता हुआ दिख रहा है, देवेंद्र नाथ ठाकुर को अपने हाथ से जो है वो कंट्रोल जाता हुआ दिख रहा है। ठीक है, और वहां पर जो है वो किस तरह की टीचिंग्स थी, टीचिंग्स फ्रॉम ऑल रिलीजन, केवल अलग अलग जगह के लोग नहीं आ रहे हैं, अलग अलग धर्म के लोग आकर भी प्रीच कर रहे हैं क्या, सोशल रिफॉर्म्स को। And his strong views against the caste system, even open support to intercaste marriages. ठीक है, अब जो रविंद्र देवेंद्र नाथ टैगोर है वो भले ही सोशल रिफॉर्म ला रहे हो, लेकिन अभी भी वो कास्ट सिस्टम में बंधे हैं, वो कास्ट सिस्टम से आजाद नहीं हुए। और केशव चंद्र सेन कह रहे हैं कि इंटरकास्ट मैरिज कराई जाए, केशव चंद्र सेन कह रहे हैं कि कास्ट सिस्टम को तोड़ दो, केशव चंद्र सेन कह रहे हैं कि ब्रह्मो समाज में सभी धर्म के लोगों को जोड़ो। और देवेंद्र नाथ टैगोर टैगोर क्या कह रहे हैं कि केवल हिंदू धर्म और हिंदू धर्म में भी कास्ट सिस्टम को मेंटेन करते हुए हमें ब्रह्मो समाज का काम करना है। तो वो थोड़े से रूढ़िवादी हैं और ये रेडिकल है, तो दोनों में क्लैश होना तो बनता ही था। और इसी क्लैश के चलते केशव चंद्र सेन को डिसमिस कर दिया गया और उनको आचार्य के ऑफिस से निकाल दिया गया अठारह सौ पैंसठ में। So Keshav Chandra Sen was dismissed from the office of Acharya in eighteen sixty five. Keshav and his followers founded, अब आचार्य की पोस्ट से निकाल दिया गया तो उन्होंने ब्रह्मो समाज छोड़ दिया। अब केशव के जो फॉलोअर्स थे उन सब ने मिलकर एक नया ऑर्गेनाइजेशन खोल लिया जिसका नाम रखा गया Brahmo Samaj of India in eighteen sixty six. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। So Keshav Chandra Sen and his followers founded the Brahmo Samaj of India in eighteen sixty six, while Debendranath Tagore Tagore's Samaj came to be known as Adi Brahmo Samaj. तो यहां पर हमें शिज्म देखने को मिलता है, बंटवारा देखने को मिलता है किसमें, ब्रह्मो समाज में। जो केशव चंद्र सेन के साथी थे, यानी कि जो मॉडर्न रेडिकल आइडियाज लेकर आ रहे थे, वो अलग हो गए। उन्होंने जो है वो अपना अलग ब्रह्म समाज बना लिया, ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया। और दूसरा जो है वो आदि ब्रह्म समाज, यानी जो पुराना ब्रह्म समाज है। दो ब्रह्म समाज बन गए, दो अलग अलग लीडर्स, देवेंद्र नाथ टैगोर आदि ब्रह्म समाज, केशव चंद्र सेन के साथ उनके जो साथी है उन्होंने मिलकर ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया अठारह सौ छियासठ में एस्टेब्लिश किया। ठीक है, आगे देखते हैं। अब इन अठारह सौ अठहत्तर, अब Keshav Chandra Sen intercaste marriage, social reforms, इन सब की बातें कर रहे थे।
लेकिन कहीं ना कहीं उनके मन में भी खोट निकल आया, और वो कहां से दिखा हमें कि जब अपनी ही अपनी ही नाबालिग और बहुत छोटी शिशु आयु की अपनी पुत्री की शादी वो बिहार कूच के एक बहुत छोटी आयु के राजा से करने कर रहे थे। इनफैक्ट उन्होंने कर दी थी अठारह सौ अठहत्तर में। देखिएगा point, in eighteen seventy eight Keshab's inexplicable act of getting his thirteen year old daughter married to the minor Hindu Maharaja of Cooch Behar with all the orthodox Hindu rituals caused another split in Keshav's Brahmo Samaj of India. Brahmo Samaj of India में से भी अब दो हिस्से टूट गए, ध्यान रखिएगा आप। ब्रह्मो समाज के दो हिस्से हुए, आदि ब्रह्म समाज और ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया। क्यों हुए? क्योंकि देवेंद्र नाथ ठाकुर के आइडियाज से क्लैश किया आइडियाज केशव चंद्र सेन के। अब उसके बाद केशव चंद्र सेन ने अपनी तेरह साल की पुत्री का विवाह बिहार कूच के नाबालिग राजकुमार से कर दिया, पूरे हिंदू रीति रिवाज के साथ। तो जो ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया है उसमें भी दो टुकड़े हो गए, तो वहां से एक और ब्रह्मो समाज निकल कर आया जिसका नाम रखा गया साधारण ब्रह्म समाज। आइए देखते हैं किसने एस्टेब्लिश किया। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, after eighteen seventy eight the disgusted followers, disgusted किस इवेंट से? ये जो अपनी छोटी अपनी नाबालिग पुत्री का ब्याह जो किया उन्होंने राजकुमार से, ठीक है। The disgusted followers of Keshab set up a new organisation, the Sadharan Brahmo Samaj. The Sadharan Brahmo Samaj, next point देखिएगा, the Sadharan Brahmo Samaj was started by Anand Mohan Bose, Sachindra Nath Dev and Umesh Chandra Dutta. और स्पेशली नाम याद रखा जाता है आनंद मोहन बोस का, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो हम समझ गए कैसे बंटवारा हुआ, ब्रह्म समाज से टूटा आदि ब्रह्म समाज और Brahmo Samaj of India, Brahmo Samaj of India से टूटा, नया निकला साधारण ब्रह्म समाज, ठीक है। राजा राम मोहन रॉय, देवेंद्र नाथ टैगोर, केशव चंद्र सेन और अब आ गए आनंद मोहन बोस। नाम हमें डायरेक्ट याद रखने हैं और इनके द्वारा प्रकाशित जो पत्रिकाएं हैं उन सबको हमें ध्यान रखना है, ये सारे इवेंट्स को हमें ध्यान रखना है, डायरेक्ट सवाल बनते हैं इनसे। नेक्स्ट चीज देखिएगा, A number of Brahmo centers were opened in Madras province. In Punjab, the Dayal Singh Trust, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, Dayal Singh Trust sought to implant Brahmo ideas by the opening of Dayal Singh College at Lahore in उन्नीस सौ दस। सो ब्रह्मो समाज के आइडियाज पे दयाल सिंह कॉलेज एस्टेब्लिश हुआ है लाहौर में उन्नीस सौ दस में, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये तो देखा हमने ब्रह्मो समाज की पूरी जर्नी को। अब देखते हैं कि ब्रह्मो समाज क्या इंपैक्ट क्रिएट करने को तैयार हुआ। कुछ एक जो चीजें हमने समझी है उनको स्टेटमेंट्स के फॉर्म में देख लेते हैं, ठीक है। सो सिग्निफिकेंस ऑफ ब्रह्मो समाज, पहला पॉइंट दिखेगा, in matters of social reform the Samaj attacked many dogmas and superstitions. Social reforms को अगर आप देखेंगे तो भारत में फैले हुए बहुत सारे सुपरस्टिशंस को डायरेक्ट चैलेंज किया किसने? ब्रह्मो समाज ने। सेकंड चीज, it condemned the prevailing Hindu prejudice against going abroad. अब जो उस समय का हिंदू समाज है ना, वो ये मानता था कि अगर आपने समंदर पार कर लिया ना तो आप जो है वो अछूत हो गए। That means, और ऐसा क्यों माना जाता था? ताकि लोग भारत से बाहर ना जाएं, क्योंकि अगर जो भारत से बाहर जाएगा तो वो नई आइडियोलॉजीज लेकर भारत में आएगा, तो भारत में जो ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड सिस्टम है उसको चैलेंज हो जाएगा वो। इसीलिए भारत में एस्टेब्लिश सिस्टम चैलेंज ना हो तो यही डिक्लेयर कर दो कि बाहर जाने वाला अछूत है। तो जो बाहर जाकर आया, जो भारत से समुद्री मार्ग से भारत से बाहर गया, जब वो वापस आया तो वो सोसाइटी में अछूत है। अगर जो अछूत है तो उसकी बात मानी नहीं जाएगी, उसको अगर सोशल रिकग्निशन ही नहीं रहेगा तो उसकी बात का इंपैक्ट कैसे रहेगा, ठीक है। तो ये सिस्टम क्रिएटेड था, इसको डायरेक्टली चैनल चैलेंज किया कि ऐसे थोड़ी होता है, समंदर पार करने से कोई अछूत थोड़ी हो जाएगा, ये तो आपने इसलिए क्रिएट कर रखा है ताकि आपका जो कंफर्ट है वो बना रहे, राइट। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, It worked for a respectable status for women. Women के लिए काम करना, महिलाओं की सिचुएशन को सुधारने का काम शुरू किया है ब्रह्म समाज ने, जो सिचुएशन खराब होने लगी थी लेटर वैदिक पीरियड से। तो हमें ध्यान रखना है, सोसाइटी में महिलाओं की सिचुएशन खराब होनी शुरू कहां से हुई थी? लेटर वैदिक पीरियड से, और खराब होती चली कहां गई? खराब होती चली गई थ्रू आउट the period. और फिर उसके लिए काम करना शुरू किसने किया? राजा राम मोहन रॉय और उनके ब्रह्मो समाज ने। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर यहां से सिचुएशन जो है वो सुधरनी शुरू हुई है और अभी ठीक हो रही है। थोड़ा सा बीच में स्टैग्नेशन चल रहा है अभी कुछ सालों से, लेकिन रिलेटिवली ठीक है पहले से सिचुएशन, राइट। नेक्स्ट चीज देखिएगा, It worked for a respectable status for women in society, condemned sati, worked for abolition of parda system, discouraged child marriage and polygamy, crusaded for widow remarriage and provisions of educational facilities. Widow remarriage के लिए एक्ट आया है ब्रह्मो समाज के काम करने के बाद। कब आया है, किस वाइसरॉय द्वारा लाया गया, तुरंत आप कमेंट में बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, It also attacked casteism and untouchability, though in these matters it attained only limited success. Casteism और अनटचेबिलिटी पर ज्यादा जो है वो सक्सेस नहीं पा पाए। इनफैक्ट बहुत सारे जो है वो रिफॉर्म ऑर्गेनाइजेशंस एस्टेब्लिश हुई हैं कास्टिज्म को लेकर, ज्यादा किसी का इंपैक्ट नहीं रहा। आज भी कास्टिज्म जो है वो प्रेवलेंट है। जब मैं आपको सत्य शोधक समाज कराऊंगा ना, ज्योतिबा फूले वाला, उसमें मैं आपको कास्टिज्म पे बताऊंगा पूरा कि क्यों कास्टिज्म एस्टेब्लिश, थोड़ा थोड़ा सा ग्लिम्स दूंगा। वैसे तो मैंने आपको बताया ना जाति व्यवस्था पे अलग लेक्चर आएंगे, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा ग्लिम्स दूंगा क्योंकि जो मैं आपको एक अलग से लेक्चर होगा, जैसे ब्रह्म समाज पे लिए एक अलग लेक्चर, इसी तरह का लेक्चर आपका सत्य शोधक समाज पे भी होगा, ठीक है। उसमें भी मैं आपको डिटेल में चीज़ों को समझाने की कोशिश करूंगा, तो वहां पर थोड़ा जाति व्यवस्था पर हम डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है। क्यों जरूरी है, कैसे कि क्यों जो है वो ये नहीं उखाड़ा जा सकता, ऐसा कहना तो गलत रहेगा, लेकिन नहीं उखाड़ा जा सका, राइट। इरेडिकेट ये समस्या भारत से क्यों नहीं हुई? पोलियो कैसे भारत कह रहा है कि पोलियो को भारत में ठीक कर दिया गया है, इसको क्यों नहीं ठीक किया गया भारत से? जाति व्यवस्था क्यों नहीं ठीक हुआ? कैसे ये एक पॉलिटिकल वेपन है, किस तरह जो है वो थ्रू आउट हिस्ट्री एक पॉलिटिकल वेपन की तरह यूज किया गया है, इसे समझने की हम कोशिश करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, the influence of Brahmo Samaj however did not go much beyond Calcutta and at most Bengal, it did not have a lasting impact. अब यहां पर सवाल यह बनता है कि ब्रह्म समाज जैसा जो इवेंट है या राजा राम मोहन रॉय जैसी जो शख्सियत है वो केवल बंगाल से ही क्यों उभरी? क्या जो जीनियस राजा राम मोहन रॉय के पास था, जो सोसाइटी को समझने की जो क्षमता उनके पास थी, वो क्या किसी और क्षेत्र के व्यक्ति के पास नहीं थी? तो इसका जवाब कहीं ना कहीं मैं प्रीवियस लेक्चर्स में दे चुका हूं कि किस तरह अंग्रेजों ने बंगाल को ही अपना पॉलिटिकल अधिकरण का केंद्र माना और वहीं पर ही अपना जो है वो उन्होंने पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव जो है वो स्ट्रक्चर एस्टेब्लिश किया, जिस वजह से जो रेडिकल आइडियाज हैं, जो एजुकेशन है, जो वेस्टर्न एजुकेशन है, वो पहले बंगाल में प्रोपेगेट हुई। और इसीलिए ये जो वेस्टर्न तर्ज के जो आइडियाज हैं वो पहले कहां पर एस्टेब्लिश होते हुए दिखते हैं हमें? बंगाल में। और इसीलिए बंगाल से जो है वो हमें ब्रह्म समाज जैसा ऑर्गेनाइजेशन आता हुआ दिखता है, ना कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से, ना कि मद्रास या ना ही बंबई से, ठीक है। भले ही बाद में लाहौर जो है वो इंटेलेक्चुअल्स का सेंटर रहा हो, बंबई पुणे इंटेलेक्चुअल्स का सेंटर रहा हो, मद्रास इंटेलेक्चुअल्स का सेंटर रहा हो, लेकिन शुरुआत कलकत्ता से ही हुई, ठीक है। तो आज के सेशन में हमने क्या समझा, पूरा का पूरा ब्रह्म समाज हमने समझने की कोशिश करी। शुरुआती जो इंपॉर्टेंट लीडर्स थे ब्रह्म समाज के, उनके द्वारा की गई एक्टिविटीज को हमने समझा। जो सोसाइटी की कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं उन पे हमने एक बेसिक सवाल उठाए, है ना, जो बेसिक सवाल उठाए धीरे धीरे हम उनको कंसोलिडेट करेंगे, उन चीज़ों को समझेंगे, उन कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे, उनको कंसोलिडेट करेंगे आगे आने वाले सेशंस में, ठीक है। क्योंकि अभी तीन चार सेशंस जो हैं वो हमारे इसी से रिलेटेड रिलेटेड रहेंगे। सो आगे आने वाले सेशन हेनरी विवियन डेरोजियो पर हो सकता है, सत्यशोधक समाज पर हो सकता है, इन सारी चीज़ों को मैं समझाने की कोशिश करूंगा अभी। सो आज के सेशन को मैं यहाँ कंक्लूड करता हूं। अगर आपने पिछले सेशंस नहीं देखे हैं सो मेक श्योर कि आप पिछले सेशंस जरूर देखें, राइट। और उसके अलावा अगर आप सी एस सी के लिए तैयार कर रहे हैं तो मैंने जैसे कि बोला कि वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का। एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए, चेक कीजिए कोर्स क्या ऑफर कर रहा है आपको, और उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। Make sure you check that out. So having said all of this, let us conclude this session. मेरा नाम है विशाल चौहान, मैं मिलूंगा आपसे अगले सेशन में। तब तक के लिए अपना बहुत अच्छा ध्यान रखिए। Take care.